तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं हमारा चैप्टर securtisation. बहुत से बच्चों को चैप्टर समझ में नहीं आता, बहुत से टर्म टर्म इसमें ऐसे आती है जो बच्चों को समझ में नहीं आती। हम कम से कम टाइम में इसको बिल्कुल डीपली समझेंगे और सब कुछ आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। तो जिन बच्चों के पास वीडियो के नोट्स नहीं है इस बुक के, वो बच्चे हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर ये बुक आपको फ्री में मिल जाएगी, सारे नोट्स आपको हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पर फ्री में मिल जाएंगे। उसका लिंक इस वीडियो के आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सर। ठीक है जी, चलिए इसको हम स्टार्ट करते हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल समझाता हूँ इसको। हमारे चैप्टर का नाम है securtisation. इसमें से भी आपका एग्जाम के अंदर फोर मार्क्स की थ्योरी कंपलसरी आएगी ही आएगी, हर अटेम्प्ट में आती है। ठीक है जी, चल दिएगा समझते हैं इसको हम एग्जाम्पल से। देखिएगा, ये एक बैंक है और बैंक का काम होता है लोन देना। बहुत से लोगों को बैंक लोन प्रोवाइड करता है, जैसे कि कार लोन हो गया, होम लोन हो गया। तो बैंक का काम होता है लोन प्रोवाइड करना। सर ये तो हमें पता था, अच्छी बात है आपको पता है तो। तो बैंक का काम होता है लोन प्रोवाइड करना। बट बैंक करता क्या है कि जो लोग होते हैं वो बैंक पास एफडी कराते हैं और बैंक आगे लोगों को लोन प्रोवाइड करता है। तो लोगों ने एफडी करवाई बैंक के पास और बैंक ने आगे लोन प्रोवाइड कर दिया। बैंक के पास पैसा खत्म, अब और लोग आ रहे हैं, आप गए बैंक के पास, सर मुझे लोन प्रोवाइड करें। बैंक कहेगा हमारे पास पैसे नहीं है, जितने लोगों ने हमारे पास एफडी करवाई थी, पैसा हमारे पास आया था, वो सारा तो हमने लोन दे दिया, अब हमारे पास पैसा ही नहीं है। वो बाद में ई जो आएगी, ई एम आई आएगी, बाद में पेमेंट आएगी, तो उससे हम आगे लोन देंगे, तो अब तो हमारे पास पैसा ही नहीं है। तो बैंक के पास ऑप्शन क्या है? बैंक के पास ऑप्शन आता है कि बैंक या तो लोन ले, अपनी बैलेंस शीट में यहाँ पर डेट ले, डेट लेकर के आगे यहाँ पर लोन प्रोवाइड करे। तो एक तो बैंक के पास ये ऑप्शन आता है। इससे होगा क्या कि बैंक का जो डेट इक्विटी रेशियो है वो बढ़ जाएगा और रिस्क बढ़ जाएगा उससे, और वो बैंक को हाई कॉस्ट पर पड़ेगा। ये दो कारण रहते हैं। तो बैंक लोन भी ले, नहीं लेना चाहता, तो बैंक पैसा लाए तो लाए कहाँ से, क्योंकि बैंक का, का काम भी लोन देना है। कस्टमर आ रहे हैं बैंक के पास लोन मांगने, पर बैंक के पास पैसा ही नहीं है। तो ये थी पहली प्रॉब्लम। इसको हम लिख लेते हैं, एक सेकंड रुकेगा। तो ये आया क्यों securtisation, इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो ये थी पहली प्रॉब्लम जो बैंक फेस कर रहा था।
Then पहली प्रॉब्लम थी लैक ऑफ लिक्विडिटी, क्योंकि बैंक का काम ही लोन देने का, पर बैंक के पास लिक्विडिटी नहीं है, बैंक के पास अभी कैश ही नहीं है आगे लोन देने का। दूसरा प्रॉब्लम आ रही थी बैंक को रिकवरी करने के लिए, रिकवरी प्रॉब्लम कि बैंक ने पैसा तो दे दिया लोन पर, पर उसको रिकवर कैसे करे। बहुत से ऐसे लोग होते हैं, मेरे जैसे लोग होते हैं, ढीठ होते हैं, जो पैसे को रिकवर मतलब देते ही नहीं वापस। एक बार लोन ले लिया पर वापस देते नहीं है। तो बैंक ने मुझको लोन दिया, लगा लीजिए बीस लाख रुपए का, मैंने घर बनाना था तो मैंने बीस लाख रुपए लोन लिया बैंक से, और बैंक वाले मेरे पास आए, भाई लोन की पेमेंट करो, रिपेमेंट करो वापस से। तो मैं बोला तुम, और मैंने क्या कर रखा था, जो मेरी लैंड थी वो एज ए सिक्योरिटी मैंने रख रखी थी, और बैंक वाले क्या है कि मेरी जो लैंड है उसको जब्त करने लग गए। तो मैंने बोला अगर तुमने मेरी लैंड को हाथ भी लगाया ना तो ये है पेट्रोल और ये है माचिस की तिल्ली, मैं पेट्रोल खुद पर डालूंगा और माचिस की तिल्ली से आग लगा लूंगा खुद को। बैंक वाले एक बार तो डर गए, फिर मुझको फोर्स करने लगे, तो मैंने क्या किया कि मैंने पेट्रोल डाला खुद पर और मैंने सुसाइड कर लिया। तो ऐसे केस हो रहे थे कि बैंक वाले लोन मांगने जाते थे उनसे और वो लोन रिपेमेंट ही नहीं करते थे कि पहले तुम्हारे पास कैश नहीं है, आगे हम लोन दें, ऊपर से तो हमने लोन दे रखे हैं वो वापस पैसे देने को तैयार ही नहीं है, वो कहते हैं हम सुसाइड कर लेंगे। तो ऐसा क्या हुआ कि एक पर्सन ने सुसाइड कर लिया। मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ रियल लाइफ। ये देखिएगा, ICICI bank to grant relief to suicide victims family. तो आईसीआईसीआई बैंक ने क्या किया कि ऐसे ही मांगने गए उनको, उन्होंने फोर्स किया उस पर्सन को और पर्सन ने सुसाइड कर लिया। तो बैंक ने क्या किया कि कंपनसेट किया उसकी फैमिली को, ताकि उसकी फैमिली का मुंह बंद कर सके, वरना बैंक की इतनी इंसल्ट हो रही थी, बैंक का जो नेम डाउन हो जाएगा मार्केट में, मार्केट में जो बैंक है उसका नाम खराब होगा। भाई बैंक ने उस पर्सन को फोर्स किया जिस वजह से उस पर्सन ने सुसाइड कर लिया। वैसे पर्सन भी ऐसा था कि पर्सन पेमेंट खुद नहीं कर रहा था, उन्होंने खुद ने सुसाइड कर लिया, उधर से बैंक का नाम खराब हो गया। तो बैंक करे तो करे क्या, कहते पहले हमारे पास लिक्विडिटी नहीं है आगे लोन देने के लिए, ऊपर से जो हम रिकवरी कर रहे हैं हम रिकवरी नहीं कर पा रहे, हमारा नाम खराब होता है। तो the suicide by the borrower has thrown up question as recovery method, कि उन्होंने फोर्स किया होगा उसको। The Reserve Bank of India arm the banking courts and standard board of India also has questioning the bank about the recovery practice and due diligence norms followed. भाई वो कह रहे हैं कि सर सबका शक जा रहा है बैंक के ऊपर, भाई बैंक ने उसको फोर्स किया है तभी उसने सुसाइड कर लिया है। तो बैंक का नाम भी खराब हुआ और बैंक परेशान। अब कोई ऐसा कोई तरीका निकालो कि ये रिकवरी भी हमारी हो जाए, ऊपर से हमारे पास कैश भी आ जाए, जिससे हम आगे लोन दे पाए। तो इसका सोल्यूशन निकला सिक्योरिटाइजेशन से। चलेगा, इसको हम समझते हैं। तो बैंक वालों के माइंड में एक आइडिया आया, काश ऐसा हो कि जो ये लोन्स वगैरह है हमारे पास, जो हमारी बैलेंस शीट में जो लोन्स पड़े हैं, जो हमने आगे लोन प्रोवाइड कर रखे, कार लोन दे रखे हैं हमने, होम लोन दे रखे हैं, काश ऐसा हो कि ये लोन हम किसी और को बेच दें, किसी ऐसी एंटिटी को बेच दें जो वो इनसे रिकवर करे। तो अगर वो रिकवरी उनसे करते हैं, अगर वो पर्सन सुसाइड भी कर लेता है तो बैंक का नाम नहीं आएगा, उस एंटिटी का नाम आएगा और बैंक का नाम नहीं आएगा, और बैंक के पास कैश भी आ जाएगा ताकि बैंक आगे लोन दे पाए। तो दोनों प्रॉब्लम सोल्व हो गई, बैंक के पास कैश भी आ गया और बैंक का नाम भी खराब नहीं हुआ। तो इसके लिए एक बनाया गया स्पेशल पर्पस व्हीकल, जिसको हम बोलते हैं एसपीवी। ये एक एंटिटी, एक ट्रस्ट होती है, इसका गठन किया गया। तो बैंक ने जो लोन थे उसको सोल्ड कर दिए, सोल्ड कर दिए, बैंक ने जो उसके लोन थे इसको सोल्ड कर दिए, ठीक है जी। बैंक ने क्या किया, बैंक ने इसको लोन ट्रांसफर कर दिया एसपीवी को। तो इसने क्या किया, इसकी सिक्योरिटीज बनाकर, सिक्योरिटी इंस्ट्रूमेंट बनाकर बैक्ड बाय these loans, तो उसको आगे सोल्व कर सोल्ड कर दिया इन्वेस्टर्स को। हम जानेंगे कि कौन से इन्वेस्टर्स होते हैं तो उसमें पैसा लगाते हैं, तो उसने आगे सोल्ड कर दिया इन्वेस्टर्स को। दो मतलब इसकी बैलेंस शीट में क्या आ रहे थे, अभी लोन इसको ट्रांसफर कर दिए तो उसकी बैलेंस शीट में यहाँ पर लोन्स आ रहे हैं, तो इसने यहाँ पर लगा लीजिए डिबेंचर इशू कर दिए एक तरह के। एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, एक तरह का डिबेंचर्स, इसको हम बोलते हैं सिक्योरिटाइज इंस्ट्रूमेंट। ये इंस्ट्रूमेंट इशू कर दिए बैक्ड बाय this loan, कि बोला कि जब हमसे हमें आप हम इस पे आपको सात परसेंट का इंटरेस्ट देंगे, जैसे हमें इस लोन से इंटरेस्ट प्राप्त होगा, हमको रिकवरी होगी लोन इंटरेस्ट की और प्रिंसिपल की, हम आपको आगे इस पे जो है इंटरेस्ट देंगे और आपके जो रीपेमेंट कर देंगे आपके प्रिंसिपल की। तो ऐसे इंस्ट्रूमेंट बनाकर, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट इसको हम बोलते हैं, तो इसको आगे इन्वेस्टर को इशू कर दिए और इन्वेस्टर ने इनको पैसा किया, पे किया इसको बाय करने के लिए, इन्वेस्टर इनको पैसा पे किया और एसपीवी इनको आगे पे कर दिया, जिससे बैंक के पास जो लोन है का अमाउंट भी आ गई, जिससे इनके पास जो लिक्विडिटी थी जिससे आगे लोन दे पाएंगे। और क्या हुआ कि रिकवरी की प्रॉब्लम नहीं आई। अब सारी रिकवरी कौन करेगा, एसपीवी। और आपको मैं एक्चुअल में बताऊं एसपीवी होता कौन है, एक तरह के वो होते हैं जो रिकवरी एजेंट होते हैं, रिकवरी एजेंट होते हैं एक तरह के, जिनका काम ही वसूली करना होता है। आपने सुना होगा वसूली भाई होते हैं जो वसूली करने के लिए जाते हैं, तो इनका काम वसूली करने का होता है। अगर इन्होंने किसी को फोर्स किया, अगर इन्होंने किसी को फोर्स किया और उस पर्सन ने सुसाइड भी कर लिया, तो इससे इनका नाम खराब नहीं होगा। पहली बात तो बैंक का नाम नहीं आएगा बीच में, भाई बैंक कहेगा मैंने तो उसको बे, इनको बेच दिया, उनको लेने का काम आगेगा, तो बैंक का नाम हट गया बीच में से। और ये एंटिटी क्या है, ये वसूली भाई अलग तरह के लगा लीजिए, काम वसूली करना है, वो कपड़ा बांध कर यहाँ घूमते हैं वसूली भाई, तो इनका काम ही वसूली करने का है। तो किसी पर्सन ने सुसाइड कर लिया तो इनका नाम कम नहीं होगा, इनकी इंसल्ट नहीं होगी, इनका नाम और चढ़ जाएगा और ये फेमस हो जाएंगे। तो सारे बैंक इनके पास आएंगे, हमारे हमारे लोन बाय कर लो, हमारे लोन बाय कर लो और आप रिकवरी करो, हमारा तो नाम खराब होता है, हमारे हमारे सुसाइड करते हैं तो आपको उनका नाम चढ़ जाएगा, वो फेमस हो जाएंगे, तो उनके लिए अच्छा हो गया। तो इससे अच्छा और क्या होता। तो बहुत ये अच्छी टेक्निक निकली सिक्योरिटाइजेशन की बैंक्स के लिए। तो आपको इसमें कुछ भी नहीं लिखना, आपकी बुक में जो डायग्राम है वो बना हुआ है, उसे हम समझते हैं। तो इस तरह से प्रोसेस जो है पूरी काम करती है। चलिए हम आपकी बुक में देखते हैं।
हाँ जी, इसमें देखिएगा आप, तो ये है सिक्योरिटाइजेशन की प्रोसेस। यहाँ पर जो हमने बैंक का एग्जाम्पल लिया, बैंक का इस प्रोसेस में नेम होता है ओरिजिनेटर। बैंक लगा लीजिए या फिर जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होता है जो लोन प्रोवाइड करते हैं, जिनका काम लोन प्रोवाइड करने का है, वो इनको सेल कर देते हैं एसपीवी को। तो इसको हम जो बैंक है उसको हम बोलते हैं ओरिजिनेटर, जहां से ये प्रोसेस स्टार्ट होती है, इस वजह से हम इनको ओरिजिनेटर बोलते हैं। सर ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और ये हमारा एसपीवी हो गया और ये हमारा हो गया होगा इन्वेस्टर्स। तो देख लेते हैं ओरिजिनेटर कौन होता है। It is a entity which give the loan, it sells this assets to SPV and receive money from SPV. तो ये बैंक है, ये अपने जो लोन्स है वो जो स्पेशल पर्पस व्हीकल है उसको सेल कर देता है। एक तरह की एंटिटी होती है, एक तरह का ट्रस्ट होता है, ये इसको ये सेल कर देता है। बिल्कुल ठीक सर। तो एसपीवी क्या होता है? It is made specially made for, मतलब ये बनी इस काम करने के लिए, ये वसूली करने के लिए बनाई गई है। And buying loans and holding these assets, in loan को बाय कर लेती है उनसे जो बैंक से, and issuing the securities backed by these loan, आगे जो सिक्योरिटीज इश्यू करती है इन्वेस्टर्स को ये एसपीवी। तो आपके मन में डाउट आ रहा होगा कि इन्वेस्टर्स कौन होते हैं। These investors can be retail investors, आम लोग भी हो सकते हैं, जो होते हैं बड़े बड़े इन्वेस्टर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं, एग्जाम्पल प्रोविडेंट फंड्स हो गए, म्यूचुअल फंड्स हो गए, तो ये इसमें पैसा इन्वेस्ट करते हैं। ठीक है सर। तो आपको मैंने बताया कि जो बैंक है वो सारे लोन्स का एक पूल बनाएगा, एक बंडल बनाएगा, उनको इकट्ठा करेगा सारे लोन्स को और वो ट्रांसफर कर देगा एसपीवी को। The pool of assets are sold to SPV and then ये जो होंगे, जो एसपीवी होगा वो सिक्योरिटीज इश्यू कर देगा इन्वेस्टर्स को उसके बदले में। जो इन्वेस्टर्स हैं वो मनी पे करेंगे for buying this securities to SPV, यहाँ से मनी आएगा। Then this money is use to receive from investor to pay originator. तो एसपीवी इस मनी का यूज करेगी जो हमारा ओरिजिनेटर है उसको पे करने के लिए। तो इस तरह से कंप्लीट प्रोसेस चलती है। मैंने काफ़ी आसान शब्दों में आपको समझाया, और टीचर पर नहीं कहाँ कहाँ चले जाते हैं, थोड़े टाइम के अंदर मैंने पूरा डिटेल में आपको जो स्टोरी है समझा दी। और कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स और देख लेते हैं जो इसमें यूज होती है, जो बच्चों को समझ में नहीं आती है। चलेगा, इसको हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंट टर्म्स। ये बुक शायद आपकी बुक में ना हो तो इन चार का नाम आप बुक में आप लिख सकते हैं आपकी बुक में इस पेज में। ये क्योंकि मैंने बाद में ऐड करा है, आपकी बुक में शायद ना हो जो मैंने पहले शेयर करी थी, तो इसमें आप लिख सकते हैं। तो चार ऐसी टर्म्स आती हैं जिसमें बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, तो मैंने इनको पहले पेज पर लिख दिया ताकि स्टार्टिंग में ही मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर दूं, आपके माइंड में टर्म्स बिल्कुल क्लियर है। तो क्या होती है टर्म्स? पहला आता है बंडलिंग एंड अनबंडलिंग। सर इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि जैसे कि उस बैंक ने सारे लोन्स इकट्ठे करे, तो सारे लोन्स बैंक ने, जिसके अंदर होम लोन्स भी हो गया, जिसके अंदर कार लोन्स भी हो गया, वो सारे लोन्स बैंक ने इकट्ठे करे, उसका एक बंडल बनाया। बंडल आप समझते हो ना, एक बंडल बनाया, उसको ट्रांसफर किया एसपीवी को। तो एसपीवी ने क्या किया, आगे उसकी सिक्योरिटीज बनाकर सेल करी। तो एक एट परसेंट की सिक्योरिटीज बना दी, एक सेवन परसेंट की सिक्योरिटीज बना ली, इस पर इंटरेस्ट मिलेगा। तो इसको बोलते हैं अनबंडलिंग, इसको बोलते हैं अनबंडलिंग। बैंक ने बंडल बनाया और एसपीवी ने उसकी अनबंडलिंग करी, उसको खोल दिया उस बंडल को। तो ये टर्म यहाँ यूज होती है। देन मैं थोड़ा साफ कर लेता हूँ इसको जो मैंने लिखा यहाँ पर। हाँ जी, चल रहा है क्या पेन। देन इसमें सेकंड टर्म आती है liquid asset and liquid asset. तो देखिएगा, जैसे कि बैंक के यहाँ पर एसेट साइड में यहाँ पर लोन आ रखे थे, लोन एंड एडवांस, तो ये क्या थे, एक इलिक्विड एसेट थी, ये एक इलिक्विड एसेट थी कि अभी ये बैंक के पास लिक्विड में नहीं थे, कि बैंक इसका भी यूज नहीं कर सकता था। तो बैंक ने क्या किया कि जैसे एसपी को सोल्ड किया और एसपीवी ने आगे इनको बेच दिया और जिससे इनके पास कैश में कन्वर्ट हो गया, मतलब कि इनके बैंक के पास कैश आ गया। अब ये लिक्विडिटी क्रिएट होगी इनके पास। अब इस कैश का बैंक आगे यूज कर सकता है आगे लोन देने के लिए। सो एक इलिक्विड एसेट को जो लिक्विड नहीं थी उसको उन्होंने लिक्विड में कन्वर्ट कर दिया, उसमें कैश आ गया, इसका वो आगे यूज करेंगे आगे लोन देने के लिए, जिससे अगेन इनकम कमा पाएंगे, फिर अगेन वो सोल्व कर देंगे, तो ऐसे प्रोसेस ये चलती रहेगी। उसको बोलते हैं liquid asset to liquid asset. Then third term आती है recourse and non recourse. Sir इसका मतलब क्या होता है, चलिएगा इसको समझ लेते हैं हम। जैसे कि आपको बताया कि बैंक ने यहाँ के जो उसके लोन्स थे उसको सोल्व कर दिया, सोल्ड कर दिया किसको, एसपीवी को सोल्ड कर दिया, और एसपीवी ने आगे सोल्ड कर दिया इन्वेस्टर्स को। तो ये किसको बैंक ने लोन दे रखे थे, लगा लीजिए कार लोन दे रखा था यहाँ पर या होम लोन दे रखा था। तो रिकोर्स का मतलब क्या होता है, रिकोर्स का मतलब ये होता है कि अगर जो एसपीवी है वो क्या करेगी, जो इनसे पैसा कलेक्ट होगा लोन वालों से तो आगे पे करेगी इन्वेस्टर्स को, जो इन्वेस्टर को इंटरेस्ट पे करेगी या फिर उनका प्रिंसिपल वापस पे करेगी, जो इनसे पैसा मिलेगा। बट अगर ये लोग पैसा नहीं देते, अगर ये डिफॉल्ट कर देते हैं, तो रिकोर्स में क्या होगा कि बैंक कहता है मैं दूंगा तुमको पैसे, बैंक कहता है कि मैं दूंगा। अगर ये जो जिनसे उन्होंने लोन ले रखा है जिन लोगों ने, अगर वो पैसा नहीं देते तो बैंक कहता है कि मैं दूंगा, मैं जिम्मेवारी लेता हूँ, मैं गारंटी देता हूँ। अगर नॉन रिकोर्स में क्या होता है कि बैंक कहता है मैं कोई गारंटी नहीं देता, अगर उन्हें पैसा नहीं दिया तो नहीं दिया, तुम्हारी जिम्मेवारी तुम जानो। तो नो नॉन रिकोर्स में क्या होता है, बैंक कोई जिम्मेवारी नहीं लेता, बैंक कोई गारंटी नहीं लेता। और रिकोर्स में क्या होता है, बैंक कहता है मैं गारंटी लेता हूँ, अगर वो पैसा नहीं देंगे तो मैं तुम्हें पैसा दूंगा। ठीक है, आई समझ में चलेगा। हम इसका फोर्थ पॉइंट देख लेते हैं, ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग। एक सेकंड, इसको मैं अगेन साफ कर लेता हूँ।
Sir off balance sheet financing क्या होता है? सर ये है हमारी बैलेंस शीट। अब बैलेंस शीट के अंदर फाइनेंस को राइज करने के दो तरीके होते हैं। एक होता है आप लो इक्विटी से लाएं या फिर आप डेट इश्यू करें। ठीक है जी, एक तरीका हमारे पास होता है आप इक्विटी लेके आएंगे या आप डेट इश्यू करेंगे। और एक होता है ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग, जैसे कि आपने जो लोन सोल्ड कर दिए बदले में आपके पास कैश आ गया, इसको बोलते हैं ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग। मतलब एसेट साइड से आपने फाइनेंस को राइज किया। वैसे तो आप लाइबिलिटी साइड से फाइनेंस को राइज करते थे, लाइबिलिटी साइड के अंदर आप डेट को या इक्विटी को राइज करते थे जिससे आपकी लाइबिलिटी बढ़ जाती थी, बट आपने एसेट को सोल्ड करके आपने कैश लिया तो इसको बोलते हैं ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग। अपनी एसेट को सोल्ड करके कैश में कन्वर्ट कर देना, हम बोलते हैं इसको off balance sheet financing sir. ठीक है सर, तो ये चार इंपॉर्टेंट टर्म आप जिन्हें याद रखनी है। ये अलग से नहीं पूछेंगे आपको, लेकिन आपको उसको कंसेप्ट को समझने में आगे जो आने वाले क्वेश्चन है उनको समझने में इन टर्म का बहुत यूज होने वाला है, तो इसको आपने ध्यान में रखना है। इसको अब हम साफ कर लेते हैं, इस इरेजर को साइज बड़ा करते हैं थोड़ा, चलेगा। तो समझ में आया आपको इसका क्या प्रोसेस होती है। हम एक क्वेश्चन भी कर लेते हैं इसके ऊपर। तो हमारे एक क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आता है कि इसमें पार्टीज कौन कौन सी होती है। तो ये पूरी प्रोसेस है, इसके अंदर पार्टीज कौन कौन सी इन्वॉल्व होती है। तो एक होती है इसके अंदर प्राइमरी पार्टीज और एक होती है सेकेंडरी पार्टीज। एक सेकंड रुकेगा, देखिएगा, एक होती है इसमें प्राइमरी पार्टीज, एक होती है इसमें सेकेंडरी पार्टी। ठीक है सर, प्राइमरी पार्टीज कौन सी होती है जो हमने ऊपर डिस्कस करी तीन। एक होता है ओरिजिनेटर जो बैंक होता है, एक होता है एसपीवी जो इनसे लोन को बाय करता है और आगे सिक्योरिटीज इश्यू करता है, एक होते हैं इन्वेस्टर्स जो इन सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करते हैं। तो तीन जो मेन पार्टीज होते हैं इसको हम प्राइमरी पार्टीज बोलते हैं। एक होता है ओरिजिनेटर, एक होता है एसपीवी, एक होता है इन्वेस्टर्स। ये तीनों क्या काम करते हैं ये मैंने आपको समझा दिया है। और एक आती है हमारी सेकेंडरी पार्टीज, इसमें कुछ और पार्टीज भी इन्वॉल्व होती है, इनके बारे में जान लेते हैं। तो पहला इसमें आता है ओब्लिगेटर।
पहला इसमें आता है ओब्लिगेटर। वो कौन होता है सर ओब्लिगेटर? जिस पर्सन ने लोन लिया होता है, जैसा कि बैंक ने यहाँ पर होम लोन दे रखा था, इस बैंक ने आगे होम लोन दे रखा था, तो जिस पर्सन ने लोन ले रखा है, जिस पर्सन ने लोन को पे करना है, उसको बोलते हैं ओब्लिगेटर। ठीक है सर। देन इसमें सेकंड पार्टी आती है रेटिंग एजेंसी। जो सिक्योरिटीज एसपीवी ने इशू करी है उनकी रेटिंग की जाती है। जैसे कि बॉन्ड की रेटिंग होती है A plus, A A rating, A B rating, जैसे बॉन्ड की रेटिंग होती है वैसे इन सिक्योरिटी की रेटिंग होती है। उसको देखकर ही जो इन्वेस्टर है वो डिसाइड करता है कि मैंने इसमें इन्वेस्ट करना है, इसमें इसमें इन्वेस्ट करना है, उसी अकॉर्डिंग उनकी जो वैल्यूएशन है वो की जाती है। तो एक रेटिंग एजेंसी का रोल भी आता है। जैसे कि आपने एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि क्राइसिल रेटिंग एजेंसी है वो इनकी रेटिंग भी करती है। तो सेकंड इसमें आता है रेटिंग। थर्ड पार्टी इसमें आती है सेकेंडरी के अंदर receiving and paying agent. Sir ये कौन होता है? इसको आप समझ सकते हैं वसूली भाई, जो पैसा जो ओब्लिगेटर है उससे लेगा और एसपीवी को देगा और एसपीवी आगे जो इन्वेस्टर उनको पे करेगी। तो ये होता है हमारा वसूली भाई, आप लगा सकते हैं। इसको बोलते हैं रिसीविंग एंड पेइंग एजेंट। बहुत से केसेस में जो हमारा जो बैंक होता है, जो हमारा ओरिजिनेटर होता है, वो खुद ही रिसीविंग एंड पेइंग एजेंट का काम करता है। बट ऐसे लोग जो पे नहीं कर रहे, जो धमकियां देते हैं कि हम साइड कर लेंगे, उस केस के अंदर जो रिकवरी एजेंट है उसको भेजा जाता है, जो वसूली भाई होता है वो रिकवरी करके देता है, उसको बोलते हैं receiving and paying agent sir. Then हमारा आता है credit enhancer. Credit enhancer sir इसका मतलब क्या होता है क्रेडिट एनहांसर का, इसको हम समझ लेते हैं। जैसे ही मैंने आपको बोला कि अगर जो रिकोर्स में क्या होता है कि बैंक गारंटी लेता है, अगर जो जो ओब्लिगेटर है वो जिन्होंने लोन ले रखा है अगर पैसे वो पे नहीं करेंगे तो मैं गारंटी लेता हूँ, मैं पे मैं पे, पे करके दूंगा आपको, ठीक है। और नॉन रिकोर्स में क्या होता है, बैंक कहता है कि मैं कोई गारंटी नहीं लेता, तो इस केस में तो फंस गए सारे इन्वेस्टर। अगर वो उस पर्सन ने डिफॉल्ट कर दिया तो उसने पे नहीं किया तो सारे इन्वेस्टर का पैसा डूब जाएगा। तो इस केस में क्या होता है, एक क्रेडिट एनहांसर होता है। ये एक तरह की इंश्योरेंस कंपनी होती है, इस पूरी प्रोसेस का इंश्योरेंस करती है। कहती है अगर अगर वो बैंक ही नहीं देगा तो हम पैसे देंगे आपको, एक तरह का इंश्योरेंस हो जाता है। वो क्रेडिट एनहांसर का काम करते हैं, वो एक तरह के गारंटर का काम करते हैं, वो गारंटी देते हैं कि अगर आपको पैसा नहीं मिलेगा तो हम गारंटी देते हैं, बदले में कुछ प्रीमियम चार्ज करते हैं वो। तो ये होते हैं क्रेडिट एनहांसर। देन इसमें फिफ्थ पॉइंट आता है स्ट्रक्चर।
सर ये कौन होते हैं? तो देखिएगा, बैंक को अपने लोन्स बेचना है एसपीवी को, और एसपीवी ने अपने जो इंस्ट्रूमेंट है उसको बेचना है इन्वेस्टर्स को। अब बैंक को सपना तो आएगा नहीं ये एसपीवी है वो मेरा लोन परचेज करना चाहती है, और ना ही एसपीवी को सपना आएगा कि ये इन्वेस्टर है मेरे मुझमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं। इन सबको मिलाएगा कौन? इन तीनों पार्टीज को कौन मिलाएगा? तो ये होते हैं इन्वेस्टमेंट बैंक कि जो मिलाएंगे, पहले बैंक और एंटिटी को मिलाएंगे, एसपीवी को मिलवाएंगे, then SPV और जो इन्वेस्टर उनको मिलाएंगे। जो मेडिएटर का वर्क करेंगे वो होते हैं स्ट्रक्चरर, वो होते हैं इन्वेस्टमेंट बैंक्स। ठीक है सर। Then six इसमें आता है ट्रस्टी। ये क्या काम करते हैं? ये देखते हैं कि जो ट्रस्ट है, जो जो एसपीवी है वो संग से काम कर रही है नहीं कर रही, जो इन्वेस्टर है उनका पैसा कहीं गलत तो यूज नहीं हो रहा, कुछ गलत तो नहीं हो रहा इन्वेस्टर के साथ, तो ट्रस्टी अपॉइंट किए जाते हैं। जैसे कि डिबेंचर केस में होता है, डिबेंचर ट्रस्टी अपॉइंट होते हैं, वैसे इसमें ट्रस्टी अपॉइंट होते हैं जो ध्यान रखते हैं कि जो एसपीवी है वो पैसा कलेक्ट कर रही है उनसे, जो ओब्लिगेटर है वो आगे इनको पे कर रही है, कुछ गलत नहीं हो रहा इन्वेस्टर के साथ। ठीक है जी, इसको बोलते हैं ट्रस्टी। तो ये होते हैं सेकेंडरी पार्टिसिपेंट। इस क्वेश्चन को हम पढ़ लेते हैं हमारी बुक में से, चलेगा। क्वेश्चन नंबर आपकी बुक में सेकंड है सर, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, participant in securitisation process and their role and participation are participants are required for success of securitisation process and discuss their role. तो एमटीपी मई तेईस में क्वेश्चन आया हुआ है ये आपका, आपके पास चांसेस है एग्जाम में आने के, ध्यान दीजिएगा आप। तो तीन पार्टी तो ये होती हैं, एक होता है ओरिजिनेटर, एक होता है एसपीवी और एक होता है इन्वेस्टर। ये मैंने आपको पढ़ा दिया कि जो इस प्रोसेस को स्टार्ट करता है उसको हम बोलते हैं ओरिजिनेटर, और एसपीवी कौन होता है जो बाय करता है इन फाइनेंशियल एसेट्स को and issue securities to investors. जो कौन इन्वेस्ट करता है इसमें, जो जो एसपीवी वो कौन हो सकता है, वो कोई कंपनी हो सकती है, कोई फर्म हो सकती है, कोई ट्रस्ट हो सकता है। और जो इन्वेस्टर्स कौन होते हैं, they buy the securitise paper, they can be individual और institutional investors like mutual fund, provident fund, insurance company etcetera. तो ये होते हैं primary participant in this process. ठीक है सर। Then हम देखते हैं रोल ऑफ सेकेंडरी पार्टिसिपेंट कौन कौन से होते हैं। तो इसको आप लर्न कैसे करोगे, इसको इसको आप लर्न कर सकते हैं आईएसओ, जो मार्का होता है इंटरनेशनल का आईएसओ, उससे आप लर्न कर सकते हैं, या फिर आईओएस जो आपका आईफोन आता है उसमें जो सॉफ्टवेयर होता है, जैसे हम एंड्रॉइड यूज़ करते हैं, एक आईफोन में आता है आईओएस बोलते हैं। तो आई से होगा इन्वेस्टर, ओ से होगा ओरिजिनेटर और एस से होगा एसपीवी। तो इसको आप आईओएस से लर्न कर सकते हैं। Then हमारा आता है रोल ऑफ सेकेंडरी पार्टिसिपेंट। इसमें कौन कौन आते हैं, इसमें आते हैं सर ओब्लिगेटर, जो पर्सन जो पर्सन लोन को लेता है, जिस पर्सन को लोन दिया गया है, जिसने लोन को रिपे करना है, वो own money to originator and these are the asset in the balance sheet of originator. Bank के बैलेंस शीट में यहाँ पे आ रहे होते हैं लोन्स, इनको पे किए होते हैं, दे रखे होते हैं, इनसे पैसा लेना होता है, तो ये होते हैं ओब्लिगेटर्स। और rating agency, assets have to be assessed in term of credit quality. तो रेटिंग एजेंसी एग्जांपल क्राइसिल हो गया, वो इनकी रेटिंग करती है, उसको देख करके इन्वेस्टर फाइनेंशियल जो इंस्ट्रूमेंट बनते हैं, सिक्योरिटाइज इंस्ट्रूमेंट, इसमें पैसा इन्वेस्ट करते हैं।
ठीक है सर। सो देन आता है रिसीविंग एंड पेइंग एजेंट, इसको आप बोल सकते हैं वसूली भाई, वसूली भाई। It collect the payments due from the obligators and pass it to SPV, इनसे कलेक्ट करेगा और एसपीवी को पे कर देगा। And also follow up with defaulting borrowers, और जो डिफॉल्ट कर रहे हैं उनके पीछे पड़ जाएगा, भाई पैसे दे मारे तो, ठीक है। एक होते हैं क्रेडिट एनहांसर, कि अगर जो बैंक है उसने जो रिकोर्स नहीं किया, बैंक ने नॉन रिकोर्स की कर रखा है, बैंक ने गारंटी नहीं दे रखी, तो ये लोग गारंटी देते हैं। Since the investors in securitized instruments are directly exposed to performance of underlying financial assets, कि उस पर डिपेंड होता है कि पर्सन कहीं डिफॉल्ट ना कर दे, तो they seek additional comfort in form of credit enhancement, ताकि उनको गारंटी मिल सके कि वो पैसा नहीं देंगे तो ये पैसा दे देंगे, तो ये गारंटी प्रोवाइड करते हैं जो उसको होते हैं क्रेडिट एनहांसर। ठीक है सर। देन आते हैं सिक्योर स्ट्रक्चर, ये कौन होते हैं? जो बैंक को, एसपीवी को और जो इन्वेस्टर है इन तीनों को मिलाने का काम करते हैं। It brings together the originator, investors, credit enhancer and other parties. Normally these are the investment bankers. ठीक है सर। देन हमारे आते हैं trustee. They take care of interest of investors who acquire the securities. ये देखते हैं कि जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं उनका कुछ गलत तो नहीं कर रहा ये एसपीवी, तो ये होते हैं ट्रस्टी। इसको आप लर्न कैसे करोगे इन सिक्स पॉइंट्स को? तो two R O, two R O C S T, two R O आप बाय करने गए, इस पर सी एस टी लगा, सेंट्रल सेल्स टैक्स, तो इसको आप ऐसे लर्न कर सकते हैं, टू आर ओ आपने बाय किया, इस पर आपने सी एस टी पे किया, जीएसटी पहले सी एस टी लगता था तो आपने सी एस टी पे किया, तो टू आर ओ, आर से रेटिंग एजेंसी और आर से receiving paying agent, two R O से ओब्लिगेटर, एन सी एस टी से credit enhancer, structurer and trustee. तो two R O C S T हमारी बनती है इसकी मेमोरी टेक्निक। समझ में आया आपको? चलिएगा हम आगे चलते हैं, इसके अंदर समझते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेते हैं हम। ठीक है, इसमें question number six, question number six, where is question number six? हाँ जी, अब देखिएगा आपकी स्क्रीन पर, हाँ कंप्लीट आ रहा है ना स्क्रीन पर। सो बेनिफिट्स क्या होते हैं जो प्रोसेस है सिक्योरिटाइजेशन के, इसके बेनिफिट्स क्या क्या होते हैं? From perspective of both originator, जो हमारा बैंक है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या बेनिफिट होते हैं, जो बैंक होता है उसको क्या बेनिफिट। आपको मैंने समझाया कि ये प्रोसेस आई क्यों, तो आपको समझ में आ रहा हो कि आपने क्या लिखना है कि बैंक को क्या बेनिफिट होते हैं। एज वेल एज इन्वेस्टर्स, जो पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो प्रोविडेंट फंड है, जो इंश्योरेंस कंपनी है, जो म्यूचुअल फंड्स हैं, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, जो पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं इन सिक्योरिटीज़ के अंदर, जो एसपीवी ने उनको सेल करी, तो उनको क्या बेनिफिट मिल रहा है, तो इसके बारे में हम जानेंगे। इसके अंदर हम देख लेते हैं पहले from the point of view of originator, bank के पॉइंट ऑफ व्यू से उनको क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं इसके, इस प्रोसेस के।
एक उनकी होती है ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग। मैंने आपको बताया था कि पैसे को राइज करने के दो तरीके होते हैं, एक होता है हमारा जो लाइबिलिटी साइड होती है, एक होता है हमारा एसेट साइड से। लाइबिलिटी साइड में क्या होता है कि बैंक इक्विटी इश्यू करेगा, बैंक बॉन्ड इश्यू करेगा, डेट लेगा, वो होती है हमारी जो हमारी लाइबिलिटी साइड से हम जो हम पैसे को राइज करते हैं। दूसरा होता है कि हमारी एसेट्स को सोल्ड करके बैंक के पास कैश आ गया, उसको बोलते हैं off balance sheet financing. Release of a portion of capital tied up in these assets resulting of balance sheet financing leading to improved liquidity position. कि बैंक का जो एसेट चीज में पैसा फंसा हुआ था वो चला गया, उससे कैश आ गया, जिससे उनकी जो पोजीशन है वो अच्छी हो गई। इसको बोलते हैं ऑफ बैलेंस शीट फाइनेंसिंग। आप बिल्कुल नहीं बोलेंगे, आपके एग्जाम में मेरी आवाज़ें आपके कान में गूंजेंगी बिल्कुल, ठीक है, अगर आप ध्यान से सुन रहे हैं तो। सो सेकंड इसमें क्या आता है, more specialisation in main business. मैंने आपको बताया था कि बैंक का काम, इससे बैंक के पास कैश आ गया। अब दूसरा बैंक के पास प्रॉब्लम क्या आ रही थी कि बैंक रिकवरी करने जा रहा था, जिससे वो लोग सुसाइड कर रहे थे। अब बैंक कहते हैं हम रिकवरी का काम कर रहे हैं, बता हमारा काम तो लोन देने का है। तो अब इससे क्या होगा कि बैंक की टेंशन खत्म, रिकवरी का काम सारा एसपीवी का हुआ, बैंक खाली अब लोन देने का काम कर रहा है। इससे बैंक खाली अपने जो मेन बिजनेस है लोन देने का, उस पर फोकस करेगा। सारे जो ऐसे लोन्स होंगे उनको सोल्ड कर देगा, रिकवरी का काम उनका, हम पास कैश आया हम आगे लोन दे रहे हैं। By transferring the assets the entity could concentrate more on core business as servicing of loan is transfer to SPV. Recovery का काम होगा एसपीवी का, हमारा काम लोन देने का, हम बैठे आराम से लोन देंगे। चलिए हो गया, बढ़िया हो गया। देन थर्ड हुआ इनका help to improve the financial ratio. ये देखिएगा, अगर बैंक डेट लेता तो उससे क्या होता, बैंक का डेट इक्विटी रेशियो बढ़ जाता, जिससे बैंक का रिस्क बढ़ जाता। अब बैंक ने क्या किया कि अपनी जो लोन्स है उनको सोल्ड कर दिया एसपीवी को, तो इससे उनका जो रेशियोज है वो उनके इंप्रूव हो गए। इसका मैं आपको एग्जांपल देता हूं, एक एग्जांपल लीजिएगा इसका आप। रिस्क वेटेड एसेट रेशियो होता है जो हमारा कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो CAR, ये आप सुना होगा बैंक के अंदर एक कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होता है, इसका फॉर्मूला होता है capital employed, capital employed by में रिस्क वेटेड एसेट। ठीक है जी, ये आपने सुना होगा फॉर्मूला, आपने इंटर क्लियर कर रखा है, मैं मान के चल रहा हूँ तभी आप CA Final में पहुंचे हैं, आपने इंटर क्लियर कर रखा है। तो एक हमारा फॉर्मूला होता है कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो का, कैपिटल एम्प्लॉयड बाय में रिस्क वेटेड एसेट। तो कैपिटल एम्प्लॉयड जो आपको पता है, इसमें क्या होता है कि सारी एसेट को हम एक रिस्क परसेंटेज देते हैं, जैसे कि लोन हो गया, लोन में लगा लीजिए 50% यहाँ पर रिस्क दे दिया, और वैसे अदर का एसेट का परसेंटेज हम रिस्क देते हैं। आपने सीए इंटर का ग्रुप टू में पढ़ा होगा एडवांस अकाउंट के अंदर।
जो आपका पहला चैप्टर था। तो अगर यहाँ पर अब क्या हुआ कि जो लोन था वो हट गया यहाँ से, बैंक ने लोन सोल्ड कर दिया, अब बैंक के पास कैश आ गया, कैश में रिस्क कितना होता है जीरो परसेंट, तो डिवाइड में जो अमाउंट थी यहाँ पर वो कम हो गई, जिससे उनका जो है ये रेशियो इंप्रूव हो गया, जो कैपिटल जो उनका एडिक्वेसी रेशियो है वो इंप्रूव हो गया, जिसका जो जो कैश होता है उसमें रिस्क जीरो परसेंट होता है और लोन उनका रिस्क था फिफ्टी परसेंट का पहले, तो इससे इनका जो रेशियो है, जो उनके फाइनेंशियल रेशियो है वो इंप्रूव हो गई। ठीक है जी, चलिएगा। इसकी भी एक मेमोरी टेक्निक है सर, ओ एम आर जो आप यूज़ करते हैं आपका पेपर देने में, आप एग्जाम देते हैं तो आप जो फिल करते हैं एमसीक्यू उसमें आप यूज़ करते हैं ओ एम आर शीट। तो ओ एम आर हो गया आपका off balance sheet financing, more specialisation and R से क्या होगा सर, आर से होगा फाइनेंशियल रेशियो, रेशियो से होगा आर। ठीक है, तो आपने इसको लर्न कर लेना है ओ एम आर सर, बिल्कुल ठीक है सर। तो हमने देखा क्या बेनिफिट होते हैं बैंक को, इसको हम बोलते हैं ओरिजिनेटर। अब देखना है कि क्या बेनिफिट होते हैं जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं उनको, जो पैसा इन्वेस्ट करते हैं इन सिक्योरिटाइज इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर। तो पहला होता है डाइवर्सिफिकेशन। जो ये लोन्स होते हैं, बैंक ने बहुत से लोगों को लोन दे रखे हैं, किसी को कार लोन, होम लोन, बहुत से लोन दे रखे हैं। सर कितने लोग डिफॉल्ट कर लेंगे, एक डिफॉल्ट कर लेगा, दो डिफॉल्ट कर लेगा, सारे डिफॉल्ट तो नहीं करेंगे, जिससे उनका जो रिस्क होता है वो डाइवर्सिफाइड हो जाता है। जैसा कि आप इन्वेस्ट करते हैं म्यूचुअल फंड के अंदर, तो आप म्यूचुअल फंड में क्या किया होता है कि बहुत सारे जो कंपनीज होते हैं उनके शेयर में पैसा लगाया होता है, जिससे रिस्क क्या होता है, डाइवर्सिफाइड हो जाता है। एक कंपनी का जो शेयर है प्राइस डाउन चल जाएगा, सबका तो डाउन नहीं जाएगा। वैसे इसमें क्या होता है, जो उनका रिस्क होता है वो डाइवर्सिफाइड हो जाता है। These securities are backed by different type of assets, reduction of risk, जिससे उनका रिस्क होता है वो कम हो जाता है, एक तरह का पोर्टफोलियो बन जाता है। ठीक है जी। देन आती है रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट, कि बहुत से ऐसे इन्वेस्टर होते हैं, बहुत से ऐसे म्यूचुअल फंड्स होते हैं या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होते हैं, या फिर फंड्स लगा लीजिए, प्रोविडेंट फंड्स हो गया, कि गवर्नमेंट ने उनको बोल रखा है कि आपने इतनी अमाउंट इस इंडस्ट्री में पैसा लगाना है, जैसे कि माइक्रो इंडस्ट्री में आपने इतना अमाउंट का इन्वेस्ट करना है, जिससे वो इसमें इन्वेस्ट करता है कि जिससे उनकी जो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है वो भी फुलफिल हो रही है, उधर से उनका इन्वेस्टमेंट भी हो रही है, तो दोनों काम ही हो जाते हैं इससे। देन हमारा आता है प्रोटेक्शन अगेंस्ट डिफॉल्ट। तो मैंने आपको बताया कि अगर बैंक जो रिकोर्स अरेंजमेंट करता है तो बैंक क्या करता है, गारंटी देता है इस केस के अंदर। तो बैंक गारंटी दे देगा कि अगर जो पैसा नहीं मिलता ऑब्लिगेटर से तो हम पे करेंगे सर। अगर बैंक भी पे नहीं करता तो हमारा जो क्रेडिट आंसर होता है वो गारंटी दे देता है, वो पे करेगा। तो इससे क्या होता है, प्रोटेक्शन अगेंस्ट डिफॉल्ट होता है। In case of recourse arrangement if there is any default by the any third party then originator means bank shall make good at least the amount. तो बैंक क्या करता है, उस अमाउंट को गुड करता है, वो अमाउंट को पे करता है। और बाकी उन्होंने ये नहीं लिखा कि जो अगर बैंक भी पे नहीं करेगा तो हमारा क्रेडिट आंसर है वो पे करेंगे, तो उनको प्रोटेक्शन मिल जाता है एक तरह का, कोई डर वाली बात नहीं है। तो समझ में आया आपको।
हाँ जी, देख लेते हैं। इसकी आप बना लेना कोई मेमोरी टिक, मैंने नहीं बनाई इसकी, मुझे कुछ समझ नहीं आया, आप देख लेना इसकी मेमोरी टिक। तो हमारा पॉइंट नंबर सिक्स कंप्लीट होता है। हम आते हैं पॉइंट नंबर वन पर। तो पॉइंट नंबर वन जो इसका क्वेश्चन नंबर वन है वो प्रोसेस ही है। एक सेकंड छोटा करते हैं इसको। कंसेप्ट और मैकेनिज्म ऑफ सिक्योरिटाइजेशन की प्रोसेस क्या है, steps involve in securitisation process. इस प्रोसेस में स्टेप कौन कौन से इन्वॉल्व है, तो स्टेप्स आपने एज स्टेज लिख के आने हैं जो मॉड्यूल में लिखे हुए हैं। मैंने यहाँ पर शॉर्ट में एक्सप्लेन करे हैं, बिल्कुल आईसीआई की लैंग्वेज है तो कीवर्ड्स हैं वो हाईलाइट कर रखे हैं, तो इसको आपने ऐसे लिख के आना है। इसको हम पढ़ लेते हैं। The process of securitisation involve creation of pool of assets. ये उसको पूरा बंडल बनाया, एक पूल बनाया उस बैंक ने और ट्रांसफर कर दिया एसपीवी को। Pool of assets from liquid financial assets, तो उसका एक पूल बनाया सच एज रिसीवेबल लोन से, and they rebundling into marketing securities, उसको कन्वर्ट कर दिया इंस्ट्रूमेंट के अंदर जो एसपीवी ने आगे सोल्ड कर दिया इन्वेस्टर्स को। These securities are then issue to investors, बाद में सिक्योरिटीज को इन्वेस्टर्स को इश्यू कर दिया गया। ये लाइन आपने याद इतनी करनी जरूरी नहीं है, बाकी जो मेन स्टेप्स हैं आपने उसको लर्न कर लेना है। सो, पहले क्या होगा कि creation of pool of asset, एक बंडल बनाएगा, एक पूल बनाएगा बैंक उस एसेट का, उसको ट्रांसफर करेगा एसपीवी को। The process begin with creation of pool of assets by the originator, जो बैंक है वो एक इकट्ठा पूल बनाएगा उस, उसका लोन्स का, and this involve segregating the assets backed by the similar type of mortgage in term of interest rate, risk, maturity. कि जैसे कि सारे होम लोन्स इकट्ठे कर देगा बैंक, सारे कार लोन इकट्ठे कर देगा, उसका एक बंडल बनाकर उसको ट्रांसफर कर देगा। ठीक है सर। देन एसपीवी क्या करेगा, उसका आगे जो इंस्ट्रूमेंट बनाएगा उसको आगे सोल्ड कर देगा इन्वेस्टर्स को। Transfer to SPV special purpose vehicle. Once this assets have been pooled, ये पहले यहाँ उन्होंने एक पूल बनाया सारे लोन्स का, उसको फिर ट्रांसफर कर दिया एसपीवी को। They are transferred by the originator to SPV for consideration, बदले में पैसा मिलेगा उनको बैंक वालों को। SPV is the entity created for the purpose of securitisation, ये बनी इस पर्पज के लिए, इनका काम ही वसूली करने का ही है। Then sale of securitised paper, अब क्या करेंगे, जो एसपीवी है वो इंस्ट्रूमेंट बना दिया सिक्योरिटाइज इंस्ट्रूमेंट, उनको आगे इन्वेस्टर्स को सेल करेगी। SPV design the instruments based on nature of interest, risk, tenure. बाकी ऐसे आप देखेंगे कि ये लोन इतने टेन्योर का है, उन सबको इकट्ठा कर देगी, ये इसमें रिस्क ज़्यादा उनको इकट्ठा कर देगी, अलग अलग तरह के जो है इंस्ट्रूमेंट बनाकर आगे इन्वेस्टर को जो एसपीवी है वो सेल कर देगी। Based on pool of assets and these instruments can be pass to securities. ये पास टू सिक्योरिटीज हो सकते हैं, इसको हम बोलते हैं पीटीसी, ये हो सकते हैं पास थ्रू सर्टिफिकेट।
sorry PTC and PTS. तो ये क्या होते हैं, ये हमारा इस पे स्प्रेड क्वेश्चन है, इस पर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये टाइप ऑफ इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो एसपीवी इशू करता है, इसको हम डिटेल में समझेंगे, प्रैक्टिकल आपको समझाऊंगा मैं, डोंट वरी, मैं आपके साथ हूँ, कोई डरने की जरूरत नहीं है आपको। तो अब देखिएगा, बैंक ने पूल किया, एसपीवी को भेजा, ट्रांसफर किया, एसपीवी ने आगे इंस्ट्रूमेंट इशू करे, तो तीन स्टेप क्लियर हो गए यहाँ पर। देन फोर्थ स्टेप आता है एडमिनिस्ट्रेशन करना इन एसेट का, मतलब कि जो ओब्लिगेटर्स हैं जिनको लोन दे रखा है उनसे पैसा लेना, एसपीवी को देना और एसपीवी आगे इन्वेस्टर को पे करेगी इंटरेस्ट आगे। The administration of the assets in sub contracted back to originator which collect the principal and interest from the underlying assets and transfer it to SPV। उनसे पैसा कलेक्ट करेंगे, एसपीवी को देंगे और एसपीवी आगे इन्वेस्टर्स को पे करेगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। देन फिफ्थ स्टेप आता है recourse arrangement, recourse to originator. अगर उन्होंने पैसा नहीं दिया तो बैंक कहता है मैं पैसे दूंगा। Performance of the securitized paper depend on the performance of securitized assets unless specifies that in case of default such illiquid assets will go back to originator from SPV. ये ऐसा बोल रहे हैं कि ये डिपेंड करता है कि वो पैसा अगर वो जो ओब्लिगेटर है वो देंगे या नहीं देंगे, वो उन पर डिपेंड करता है। बट अगर रिकोर्स अरेंजमेंट है उस केस में, मतलब कि बैंक की गारंटी है, उस केस में बैंक पे करेगा हमारे को, ये बात बोली गई है यहाँ पर। देन सिक्स स्टेप आता है रीपेमेंट ऑफ फंड्स। अब क्या करेगा इन्वेस्टमेंट जो आ, हमारा एसपीवी है वो उनका जो पैसा उन्होंने उनसे लिया था उनको रिफंड करेगा, जो इंटरेस्ट है उनको पे करेगा। SPV will repay the amount to investors in form of interest, principal and that are recovered by the originator and pass to SPV. ठीक है सर। देन स्टेप सेवन आता है, स्टेप पहले आना चाहिए था तो ये ऑप्शनल पॉइंट डाल दिया आईसीआई ने और उन्होंने डाला सेवन नंबर, तो हमको सेवन नंबर पे लिख के आना होगा एग्जाम के अंदर। Some time before the sale of the securitized instruments, credit rating can be done to help the investors to assess the risk of the issuers. तो रेटिंग की जाती है ताकि जो इन्वेस्टर्स है वो असेस कर पाए कि इसमें कितना रिस्क है, इसमें कितना रिस्क है। तो ये पॉइंट पहले आना चाहिए था, आईसीआई ने लास्ट में डाला है तो हमने लास्ट में लिखा है और आपने एग्जाम में भी लास्ट में लिख के आना है। तो इस सेवन स्टेप आपने एज ए प्रोसेस लर्न कर लेने हैं। कोई मेमोरी टेक्निक बने तो बना लेना, बाकी एज ए प्रोसेस आपके माइंड में बैठ जाना चाहिए, तो इसके अकॉर्डिंग आप लिख सकते हैं सेवन पॉइंट्स। ठीक है जी, चलिए चलिए हम समझ लेते हैं एक, मैं आपको समझाता हूँ इसके बाद। पॉइंट नंबर थ्री, फीचर्स क्या होते हैं इसके। देखिए आप स्क्रीन पर सर, फीचर्स क्या होते हैं।
पहला फीचर इसका आता है क्रिएशन ऑफ फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। जो एसपीवी है वो उनसे लोन लेती है बैंक वालों से, उसको फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में कन्वर्ट करती है और आगे इन्वेस्टर को इश्यू करती है। तो ये पॉइंट पहले आपका क्लियर हो चुका है कि वो एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का क्रिएशन होता है इसके अंदर, ये इसकी एक विशेषता लगा लीजिए इसका प्रोसेस की एसपीवी जो हमारा सिक्योरिटाइजेशन प्रोसेस है इसकी। सेकंड पॉइंट इसके अंदर आता है bundling and rebundling, sorry unbundling, bundling and unbundling. जैसा कि बैंक उस सारा का जो लोन है उसको एक बंडल बनाता है, उसको ट्रांसफर करता है और आगे जो एसपीवी उसको अनबंडलिंग कर कर अलग तरह के जो इंस्ट्रूमेंट है उसको इश्यू करती है। ये हम आप पहले समझ चुके हैं, जो तो मैं आपको दोबारा नहीं समझा रहा मैं इसको। देन थर्ड पॉइंट हमारा इसके अंदर आता है tool of risk management. Tool of risk management कि अगर रिकोर्स अरेंजमेंट होगा तो बैंक पे करेगा, वरना वो जो हमारी क्रेडिटर आंसर है वो पे करेगी। दूसरा क्या है होता है कि बैक्ड बाय वेरियस सिक्योरिटीज, बहुत सारे जो लोन्स है उनके बैक्ड होता है जिससे उनका जो रिस्क होता है वो डाइवर्सिफाई हो जाता है। ये इसकी एक विशेषता है। जो तीन पॉइंट हमने पहले समझे हुए थे, बाकी इसमें नेक्स्ट पॉइंट समझते हैं हम, जो आपने ध्यान देना है जिसके ऊपर। फोर्थ पॉइंट आता है स्ट्रक्चर्ड फाइनेंस। स्ट्रक्चर्ड फाइनेंस इसमें क्या होता है कि जो एसपीबी ने सबसे लोन से लोन लिया, जो बैंक है उनसे लोन उठाया और कुछ बना दिए इंस्ट्रूमेंट सेवन परसेंट रेट के, कुछ बना दिए एट परसेंट रेट के। इसमें सारे आ गए होम लोन्स, इसमें सारे आ गए कार लोन्स, और एक उन्होंने बना दिया जिसमें डिफॉल्ट होने का रिस्क हाई है, ऐसे पर्सन को कलेक्ट किया कि ये सारे पर्सन डिफॉल्ट कर सकते हैं, उनको अलग से इकट्ठा कर दिया। उसमें रेट उन्होंने ट्वेल्व परसेंट कर दी, क्योंकि high risk and high return, क्योंकि जो उसमें इन्वेस्ट करेगा उसको रिटर्न फालतू मिलनी चाहिए, क्योंकि डिफॉल्ट का रिस्क भी तो है। तो उसमें सारे डाल दिए उन्होंने डिफॉल्टर, डिफॉल्टर डाल दी कि भाई इनका रिस्क हाई है, इनको ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट पे करेंगे जो उसमें इन्वेस्ट करेगा, कि हाई रिस्क लेगा उसको हाई रिटर्न मिलेगा। तो उसको बोलते हैं स्ट्रक्चर फाइनेंस। जिसको दो चाहिए वो उसमें इन्वेस्ट कर लेगा। हर पर्सन के लिए जिसका मन होगा कि मैं डिफॉल्टर वाले में इन्वेस्ट करूंगा मुझे हाई रिटर्न मिल सकती है, किसी का भाई मैं बिल्कुल सेफ रहना चाहता हूँ, मैं रिस्क बिल्कुल लेना चाहता, मैं तो भाई कार लोन में इन्वेस्ट करूंगा या होम लोन में इन्वेस्ट करूंगा, मुझे श्योरिटी होनी चाहिए भाई मुझे मेरा पैसा वापस मिल जाएगा। <laughs> तो इसको बोलते हैं structured finance. Then then fifth point आता है इसके अंदर ट्रेंचिंग, ट्रेंचिंग मतलब होता है शाखाएं, शाखाएं लगा लीजिए, पार्ट्स बना लीजिए या डिवीजन लगा लीजिए, डिवाइड कर दिया, डिवीजन बना दिया हमने। सेम वही ऊपर वाली बात कि अलग अलग पार्ट्स बना दिए, होम लोन अलग कर दिया, कार लोन अलग कर दिया, डिफॉल्टर अलग कर दिया, तो अलग अलग करके शाखाएं बना दी है। ठीक है जी, सेम वही बात ऊपर वाली का एक्सप्लेन किया गया इस पॉइंट के अंदर। इसको बोलते हैं ट्रेंचिंग। स्पेशली वर्ड यूज होता है, इसको बोलते हैं स्ट्रक्चर्ड, कि अलग अलग स्ट्रक्चर बनाया और जैसे होम लोन इकट्ठा कर दिया, कार लोन इकट्ठा कर दिया, इसको बोलते हैं ट्रेंच। अलग अलग तरह की शाखाएं बना दी, अलग तरह के भाग बना दिए। देन सिक्स पॉइंट आता है इसके अंदर होमोजेनिटी। होमोजेनिटी इसका मतलब ये है कि जैसे कि सारे जो ये एक तरह का ट्रांचिंग बन गया, ये एक तरह का ट्रांच बन गया, एक तरह का ये हिस्सा बन गया, इसमें जितने भी लोन है वो सारे के सारे होम लोन्स हैं, तो इसको बोलते हैं होमोजेनिटी। कि एक ट्रांच के अंदर जो एक ट्रांच बनाया उसके अंदर हमने, उसमें सारे के सारे होम लोन्स हैं, वो सारे सारे एक जैसे हैं। वैसे इसमें सारे सारे कार लोन्स हैं, वो सारे होमोजीनियस हैं, कि सारे सारे इसमें एक जैसे कार लोन्स ही हैं, इसमें सारे सारे डिफॉल्टर्स ही हैं, इसमें सारे होमोजीनियस एक तरह के डिफॉल्टर्स ही हैं, सारे सारे इसमें एक जैसे ही हैं। इसमें यूनियन की एक इसमें कार लोन है, इसमें एक होम लोन है, ये सारे एक जैसे ही हैं। एक ट्रांचे के अंदर वो सारे सारे एक जैसे ही हैं, इसको बोलते हैं होमोजेनिटी। ठीक है, इस पॉइंट को हम बुक से पढ़ लेते हैं, चलिएगा। ये हमारा पॉइंट नंबर थ्री था शायद, थ्री था, हमने शायद कर लिया थ्री, हाँ जी पॉइंट नंबर थ्री है हमारा। तो आरटीपी मई तेईस में क्वेश्चन आया हुआ है और नवंबर बाईस एग्जाम में भी क्वेश्चन आया था इसका, सही क्वेश्चन पूछा गया था, फीचर्स क्या होते हैं। तो तीनों मैंने पहले पढ़ लिया, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को बनाया जाता है, बंडलिंग एंड बंडलिंग हमने पहले समझ लिया, एंड रिस्क मैनेजमेंट का टूल होता है, नॉन रिकोर्स के बारे में हमने पढ़ लिया, risk of default in shifting to SPV हमने पहले पढ़ लिया, ये तीन, तीन पॉइंट पहले पढ़ चुके हैं, ये तीन पॉइंट नहीं है, इसको हम देख लेते हैं। इसमें क्या है, structured finance. In the process of securitisation financial instruments are structured in such a way that meet the risk and return of profile of investor. कि भाई किसी ने रिस्क हाई करना है तो डिफॉल्टर में इन्वेस्ट करेगा, किसी ने रिस्क नहीं लेना वो होम लोन में इन्वेस्ट करेगा, तो अलग अलग तरह का स्ट्रक्चर कर दिया हर पर्सन के अकॉर्डिंग। देन नेक्स्ट पॉइंट आता है ट्रांचिंग। इसमें क्या होता है, पोर्टफोलियो ऑफ डिफरेंट रिसीवेबल और loan is split into several parts based on risk and return, they call tranche. जैसे कि आपने बना दिया होम लोन का एक ट्रांच बन गया और एक आपका कार लोन का बन गया, एक डिफॉल्टर का बन गया। इसमें सेवन परसेंट इंटरेस्ट है, इसमें एट परसेंट इंटरेस्ट है, इसमें ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट है। तो हर एक को बोलते हैं एक, एक ट्रांचे बन गया, ये एक एक शाखा बन गया, एक भाग बन गया उसका। नेक्स्ट आता है होमोजेनिटी। अंडर ईच ट्रांचे, ये कह रहा है कि अंडर ईच ट्रांचे, जैसे कि under home loans the securities issued are homogeneous in nature, even meant for small investors who can afford to invest in small amounts. कि जो बोल रहा है जो होम लोन्स हैं वो सारे उसमें होम लोन्स ही हैं, सारे सारे एक जैसे इन्वेस्टर ही उसमें जो ओब्लिगेटर्स हैं वो सारे एक जैसे ही हैं, तो इसको कोई भी बाय कर सकता है। जिसको उसमें इंटरेस्ट है कि भाई मैंने इन्वेस्ट करना, होम लोन में इन्वेस्ट करना है, वो होम लोन में इन्वेस्ट करेगा, जिसको कार लोन में इन्वेस्ट करना है तो कार लोन में करेगा, जिसको डिफॉल्टर में इन्वेस्ट करना है वो डिफॉल्टर में करेगा। तो ये क्वेश्चन आपने ऐसे लर्न कर लेना है, तो ऐसे हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है, ये हमने देख लिया फीचर्स क्या हैं अपने। अब कुछ प्रॉब्लम्स ही आती होगी प्रोसेस के अंदर, क्योंकि नया नया आया है ये, तो उसमें प्रॉब्लम्स क्या फेस करनी पड़ रही है लोगों को, उसको हम देख लेते हैं। हमारा पॉइंट नंबर सेवन आएगा हमारा, problems in securitisation process. Sir problems क्या क्या फेस करनी पड़ रही थी, किसको क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, इसको देख लेते हैं। नंबर वन आता है इसमें स्टैंप ड्यूटी, जो उसमें बारह परसेंट तक लगती है, हाई स्टैम्प ड्यूटी लगती है, जिससे इनकी कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। ये मेजर प्रॉब्लम फेस की जाती है इसके अंदर। सेकंड आता है इसके अंदर टैक्सेशन, क्योंकि इसे अभी लोन नया नया बना है सिक्योरिटाइजेशन का, तो इसके बारे में हमारा टैक्स का लॉज है, हमारा जो इनकम टैक्स है उसमें इसके बारे में कुछ बताया नहीं गया है कि भाई टैक्स पे किसको करना पड़ेगा, जो एसपीवी है वो टैक्स पे करेगा या फिर जो इन्वेस्टर्स हैं उनके पास भी अब इनकम आएगी वो टैक्स पे करेंगे, तो कुछ क्लियर नहीं है। तो ये सबसे मेन प्रॉब्लम आ रही है कि लैक ऑफ क्लैरिटी है in taxation, lack of clarity है। तो क्या करना होगा गवर्नमेंट को, जो हमारा लॉ है उसको अमेंड करना होगा, टैक्सेशन जो हमारा इनकम टैक्स है इसके अंदर प्रोविजन को लेके आना पड़ेगा, तो थोड़ा टाइम लगेगा उसको आने में। तो फिलहाल ये प्रॉब्लम आ रही है कि टैक्स पे किसको करना है। थर्ड प्रॉब्लम आ रही है इसके अंदर अकाउंटिंग की, कि हमने बोल तो दिया कि जो ये बैलेंस शीट है यहाँ पर जो उसके लोन थे वो यहाँ से हट गए, बदले में कैश आ गया बैंक के पास, बैंक ने लोन को सोल्ड कर दिया एसपीवी को और बैंक के पास कैश आ गया, तो इसके हम अकाउंटिंग क्या करें। बट बैंक ने क्या किया कि बैंक ने इसको रिकोर्स कर लिया, बैंक ने एसपीवी को बोल दिया या इन्वेस्टर्स को बोल दिया कि अगर ये जो ओब्लिगेटर्स हैं वो पैसा पे नहीं करते तो हम पे करेंगे। तो हमने तो एक बार तो यहाँ से लोन हटाकर हमने यहाँ पर कैश लिख दिया कि बैंक के अकाउंट में कैश आ गया, बट बैंक ने गारंटी भी दे रखी है कि अगर वो पैसे पे नहीं करेंगे मैं पे करेंगे। तो इसके हम जनरल एंट्री कैसे पास करें, इसके हम अकाउंटिंग कैसे पास करें, तो इसमें अब तक क्लैरिटी नहीं है, no clarity on accounting treatment, क्योंकि बैंक ने यहाँ पर रिकोर्स भी कर रखा है ना, हम सीधा कैश की एंट्री पास कर देते हैं, पर क्या पता हमको पैसे वापस कैश पे करना पड़ जाए, क्या पता वो आगे पे ना करे, तो इसकी हम एंट्री कैसे पास करें, इसके बारे में तो कोई क्लैरिटी नहीं है। देन आता है इसके अंदर लैक ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन।
इसमें क्या है कि every SPV have their own way for documentation. जैसे कि अकाउंटिंग प्रॉब्लम आ रही थी, वैसे जो डॉक्यूमेंट्स मेंटेन करने हैं, क्या डॉक्यूमेंट इशू की जाएंगे इन्वेस्टर्स को, तो हर एसपीवी क्या करता है अपने तरीके से वर्क कर रहा है, कोई तरह का स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है, कुछ एक समानता नहीं है इसके अंदर, हर एसपीवी अपने तरीके से वर्क कर रहा है। तो क्या है कि थोड़ा नया नया आया है, इसको इवॉल्व होने में थोड़ा टाइम लगेगा इस प्रोसेस को, तो धीरे धीरे प्रोसेस अच्छी प्रोसेस है। आपने देखा कि बैंक को कितना बेनिफिट हो गया, तो आने वाले टाइम तक ये और इंप्रूव होगा। गवर्नमेंट इसके लिए लॉ भी लेके आई है। आपका जो पेपर नंबर सिक्स है, सिक्सटी पेपर है आपका इकोनॉमिक लॉ का, उसमें आपका चैप्टर है सिक्योरिटाइजेशन का, वो आप उसमें पढ़ेंगे कि क्या गवर्नमेंट इसके बारे में लॉ लेके आई है। तो धीरे धीरे इवॉल्व हो रहा है, जो प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे सोल्व हो रही है। इसमें एक प्रॉब्लम और भी आती है, वो आती है इनएडिक्वेट डेट मार्केट। जो इंडिया में डेट मार्केट है वो भी इवॉल्व नहीं हुई है कि सारे लोग क्या करते हैं, अभी तक इक्विटी में पैसा लगाते हैं, डेट के अंदर बहुत कम लोग पैसा लगाते हैं, और इतना लिक्विडिटी भी नहीं होती कि हम डेट को आगे सोल्व कर दें। जो हमारे शेयर्स हैं वो आप किस टाइम भी बेच सकते हैं, हमारा आपके ट्रेडिंग अकाउंट, आपका डीमेट अकाउंट उसमें जा करके, बट इनको आगे सोल्व करना, सोल्ड करना में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। तो ये अभी हमारी मार्केट है इतनी इवॉल्व नहीं हुई है, ये अभी इतनी इतनी इंप्रूव नहीं हुई है, अभी नई नई मार्केट है, तो ये मेन प्रॉब्लम आती है। इसको हम देख लेते हैं हमारी बुक में से। क्वेश्चन नंबर सेवन है ये। प्रॉब्लम्स क्या क्या आती है इसके अंदर, तो एक आती है स्टैम्प ड्यूटी जो बारह परसेंट तक जाती है। Then आता है टैक्सेशन, absence of any specific provision, opinion differ a lot, some are opinion that SPV or trustee is liable to pay tax. कुछ लोग कहते हैं कि एसपीवी को टैक्स पे करना होगा, while the others are view that instead of SPV investor will be taxed on their income. कि कुछ लोग कहते हैं कि इन्वेस्टर को पे करना चाहिए, तो लैक ऑफ क्लैरिटी है कि गवर्नमेंट को उस पर कुछ डिसाइड लेना होगा कि कौन पे करेगा टैक्स को आखिर। Then आता है अकाउंटिंग का। Accounting and reporting of securitized assets in the book of originator is another area of concern. Although the securitization is designed as an off balance sheet financing, कि वहां से लोन हट गए, उनके पास कैश आ गया, बट इन ट्रू सेंस जो रिसीवेबल्स हैं are remove from the originator balance sheet, कि बट उन्होंने क्या कर रखा है, उन्होंने रिकोर्स कर रखा है, अगर उनको बाद में पे करना पड़ जाता है तो उसका क्या ट्रीटमेंट करेंगे हम बाद में, उसके हम क्या एंट्री पास करेंगे, ये डिफिकल्टी आती है। Then आता है lack of standardization. Every originator followed own format for documentation and administration having lack of standardization. And next point आता है Inadequate debt market, lack of existence of well developed debt market in India is another obstacle in hinder that hinders the growth of secondary market of securitized asset. कि बाद में इसको कोई, मैंने इसमें पैसा इन्वेस्ट तो कर दिया बट आगे इस इंस्ट्रूमेंट को आगे सेल करना चाहता हूँ, कोई बायर नहीं मिल रहा मुझको इसको बाय करने के लिए। एग्जाम्पल मैंने आपको दिया कि हम शेयर्स को किसी भी टाइम बेच सकते हैं, हम आप, आपका ट्रेडिंग अकाउंट में, आपका जो ट्रेडिंग अकाउंट है, आपका ट्रेडिंग ऐप है उसमें जा करके, बट आपने इसको आगे सेल करना है तो आप इसको सेल नहीं कर पाओगे, आपको बायर नहीं मिलेगा इसको आगे बाय करने के लिए। तो लैक ऑफ लिक्विडिटी रहती है इसके अंदर, तो ये मेन इसकी प्रॉब्लम रहती है इसके अंदर, क्योंकि जो डेट मार्केट है हमारे इंडिया के अंदर अब तक इतनी इंप्रूव नहीं हुई है, इतनी इवॉल्व नहीं हुई है अब तक। तो समझ में आया आपको। Then हम चलते हैं नेक्स्ट, छोटे छोटे दो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट और नाइन। एक्सप्लेन सिक्योरिटाइजेशन इंडिया। तो इंडिया में इसकी हिस्ट्री अगर ये कहाँ से शुरुआत हुई थी इसकी, जो ये प्रोसेस है, पहले किसने इसको यूज किया था, तो सिटी बैंक था जो, it is a Citi Bank who started the concept of securitisation in India by bundling of auto loans. जो कार लोन्स होते हैं, जो ऑटो लोन्स होते हैं, उनको उन्होंने इसके बंडल बनाकर एक ट्रांसफर कर दिया था एसपीवी को in securitized instrument. And in order to encourage the securitisation, government has come with the come out the securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of securitized security interest. SARFAESI आप एक्ट आपका 2002 का, एक गवर्नमेंट बाद में इसको लेके आई ताकि इसको रेगुलेट कर पाए इस पूरे प्रोसेस को, कुछ गलत ना हो, कोई इन्वेस्टर के साथ कुछ गलत हो रहा हो, कुछ ऐसे कुछ ऐसा गलत कर दे उनके साथ जो ऑब्लिगेटर्स हैं, तो उसको पूरी तरह से मैनेज करने के लिए गवर्नमेंट ने इसके बारे में लॉ बनाया है। Then important highlights of the scenario of securitisation in India market is that it is dominated by the few players. जो मेनली प्लेयर्स हैं जो ऐसा काम करते हैं वो है आईसीआईसीआई बैंक, जो एचडीएफसी बैंक। आजकल जो मेन प्लेयर्स हैं उसमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो रखे हैं कि वो अपना लोन को आगे सोल्व कर देते हैं, सोल्व कर देते हैं और आगे फिर अगेन से अमाउंट आती है उसको आगे लोन दे देते हैं, और इससे रिकवरी का काम है वो सारा काम एसपीवी जो वसूली भाई हैं वो करते हैं हमारा। तो ये है पूरा इंडिया का स्ट्रक्चर व्यू। तो यही आपने जो कीवर्ड्स आपने कवर करने हैं, ये पॉइंट आप लिख के आओगे तो आपको फोर मार्क्स आपको मिल जाएंगे इसके अंदर, ठीक है जी। Then आते हैं करेक्टरिस्टिक्स ऑफ फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। ये आपसे पूछ रहे हैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के क्या विशेषताएं होती हैं। जो एसपीवी इश्यू करता है उसको हम बोलते हैं सिक्योरिटाइज्ड इंस्ट्रूमेंट, सिक्योरिटाइज्ड इंस्ट्रूमेंट। बट यहां पर आपसे पूछा गया है कि फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जो आप जैसे कि डेट हो गया, बॉन्ड्स हो गया, ये भी इसमें कवर हो जाते हैं एक तरह का। तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की क्या विशेषताएं होती है हमारे बारे में, हमारे क्वेश्चन में ये पूछा गया है। जो आप एफ आर में पढ़ते हैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का चैप्टर, वो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं उनकी विशेषताएं पूछी गई है क्वेश्चन के अंदर।
तो पहला पॉइंट आता है इसमें लिक्विडिटी का। It provide liquidity, these can be easily and quickly converted into cash, कि आप उसको किसी भी टाइम सोल्ड कर सकते हैं आगे किसी और को, उसको आप कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं। बाकी इसमें इतना नहीं रहता कि इसको बाहर से आपको नहीं मिलेंगे, और वैसे ही हमारी डेट मार्केट इतनी इवॉल्व नहीं हुई है, बट क्वेश्चन में लिखा हो तो तुमको लिखना पड़ेगा। एंड नेक्स्ट आता है marketing. It facilitate easy trading on the market, कि इसकी इजीली ट्रेडिंग हो जाती है, बहुत कम होती है ट्रेडिंग और बहुत कम बायर्स होते हैं, आपको मिलेंगे नहीं इजीली, बट लिखा हुआ तो हमको लिखना हुआ एग्जाम के अंदर। देन आता है कोलेटरल वैल्यू, कि आप, ये बात बिल्कुल सही है कि आप इनको कहीं गिरवी रख सकते हैं। जो पेपर्स आपको मिले हैं कि एक तरह की आपकी एसेट्स ही हैं, अगर आपने कहीं और इसको लोन के लिए आगे गिरवी रखना है तो आप इनको आगे गिरवी रख सकते हैं। तो it can be pledged for getting the loans. Then आता है transaction cost. It involve buying and selling cost which is called transaction cost. जैसे कि आप शेयर्स को बाय सेल करते हैं उस पर आप ब्रोकरेज पे करते हैं, वैसे इनकी जो बाइंग कॉस्ट होती है। तो ये कुछ इनकी विशेषताएं हैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स की। सर आया समझ में आपको? चलिएगा हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारे सिर्फ दो क्वेश्चन रह गए, जल्दी इस चैप्टर को हम एंड कर देंगे। हाँ जी, प्राइसिंग कैसे करेंगे, आइएगा आपको हम ले चलते हैं हमारी दुनिया के अंदर। चलेगा, प्राइसिंग कैसे करेंगे आप, प्राइसिंग ऑफ सिक्योरिटाइज इंस्ट्रूमेंट, बोलिए कैसे करेंगे प्राइसिंग। तो हम यहाँ पर देखने वाले हैं from originator point of view, from originator point of view, और हम देखेंगे यहाँ पर from investor point of view, from investor point. तो इन दोनों के पॉइंट से हम देखेंगे कि क्या प्राइसिंग होना चाहिए, कि जो ये इंस्ट्रूमेंट सेल कर रहे हैं, जो इंस्ट्रूमेंट एसपीवी ने बनाया है वो आगे सेल कर रहा है इन्वेस्टर्स को, तो उसकी प्राइसिंग कैसी होनी चाहिए, उसका प्राइसिंग डिसाइड करना, क्या वो सौ रुपये का बेचें, दस रुपये का बेचें, एक सौ बीस रुपये का बेचें, किस रेट में आगे सेल करना चाहिए, तो कैसे डिसाइड होगा। जो ओरिजिनेटर है, जो बैंक है, वो कैसे डिसाइड करेगा, वो देखेगा कि उसको कितना कैश आउटफ्लो हो रहा है, कि हम आगे वो इंस्ट्रूमेंट इशू कर रहा है एसपीवी, तो हंड्रेड रुपीज़ का जो इंटरेस्ट है फर्स्ट मंथ मिल रहा है, दे रहा है आगे हंड्रेड रुपीज़ का इंटरेस्ट नेक्स्ट मंथ में दे रहा है, फिर देन हंड्रेड का इंटरेस्ट दे रहा है, देन वन थाउजेंड की जो उनका रीपे कर रहा है। तो किस वे में उनका जो आउटफ्लो हो रहा है उस बेस पर बैंक डिसाइड करेगा। बैंक देखेगा अगर हम यहाँ पर हमारी एसेट, हमारी बैलेंस शीट है, अगर हम यहाँ पर जो है डेट इशू करते तो हमको यहाँ पर क्या आउटफ्लो होता, हम यहाँ सेवन परसेंट का अगर इस पर इंटरेस्ट पे करते तो हमारा क्या आउटफ्लो होता, उसको कंपेयर करेगा इससे कि जो हमारा यहाँ पे आउटफ्लो हो रहा है, इन दोनों कंपेयर करेगा, उसके बेस पर डिसाइड करेगा कि किस रेट पर हमें जो इंस्ट्रूमेंट है वो आगे एसपीवी को इशू करने चाहिए, उस बेस पर वो डिसाइड डिसीजन लिया जाएगा। ठीक है सर। और जो इन्वेस्टर्स है उसके हम कैसे देखेंगे, इन्वेस्टर का सेम ऐसे होगा जैसे कि हमारे शेयर के केस में होता है, हम शेयर में इन्वेस्ट करते हैं, उसके हम प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं ना, उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू निकालते हैं कि हमें यहाँ पे डिविडेंड मिलेगा, हमें यहाँ डिविडेंड मिलेगा, यहाँ यहाँ पे डिविडेंड मिलेगा, और एंड में हमें जो हमारा हम शेयर्स को सेल कर देंगे। वैसे ही हमें यहाँ पर क्या है कि हमें यहाँ पर इंटरेस्ट मिलेगा, हमें यहाँ पर इंटरेस्ट मिलेगा, जो इन्वेस्टर सोच रहे हैं हमें यहाँ इंटरेस्ट मिलेगा। इसको हम एक डिस्काउंट रेट से, जैसे हम डिस्काउंट रेट लेते थे, एक डिस्काउंट रेट से जो उनकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती है जो, उसे डिस्काउंट करके उसकी हम आज की वैल्यू निकाल लेंगे, आज की प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेंगे, present value of cash inflows निकाल लेंगे। तो वो चाहेंगे कि इन्वेस्टर हम आज मैक्सिमम इतनी अमाउंट पे कर सकते हैं, इससे फालतू पे नहीं करेंगे क्योंकि हमें इतना ही मिलने वाला है, इतना पे मिलने वाला है, इस रेट से हमने डिस्काउंट कर लिया जो हमारी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। इसको आप कैसे डिसाइड करेंगे कि आप किस रेट से आपने डिस्काउंट करना है? आप देखेंगे कि सिमिलर तरह के जो वो होते हैं इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जो सिमिलर तरह के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उस पर क्या इंटरेस्ट पे किए हो रहा है, उस बेस पर डिसाइड करेंगे कि हम जो डिस्काउंट रेट है उसको हम लेंगे। पर जो आपके सिमिलर तरह के आपके जो इंस्ट्रूमेंट आपको शायद ना मिले, आपको एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट मिला जिसकी रेटिंग डबल ए है, बट आपकी रेटिंग लगा लीजिए खाली ए है, तो इस पे जो इंटरेस्ट रेट है वो बारह परसेंट का है, बट आप, आप क्या करोगे, आप यहाँ पर फोर्टीन परसेंट लोगे। क्यों फोर्टीन परसेंट लोगे डिस्काउंट करने के लिए? क्योंकि इनकी रेटिंग ज़्यादा है, इसमें रिस्क कम है, बट आप में रिस्क, आपकी रेटिंग कम है और इसमें रिस्क ज़्यादा है, तो इसमें आप क्या लोगे, आप फोर्टीन परसेंट लोगे, क्योंकि higher the risk, higher the risk higher the return. आपकी जो एक्सपेक्टेशन है वो भी तो हायर होगी ना, क्योंकि उनके डबल रेटिंग, डबल ए की रेटिंग है तो बारह परसेंट उनके इन्वेस्टर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बट आपकी जो रेटिंग है वो ए है, आप में रिस्क हाई है, तो आप चाहेंगे कि आपको फोर्टीन परसेंट तक का इंटरेस्ट मिले। Higher the higher the risk higher the return. Okay, इस तरह से वर्क करती है from investor point of view, from originator bank के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसको हम पढ़ लेते हैं हमारी बुक में से। खाली बुक में पढ़ाता तो आपको समझ में नहीं आता ये वाली बात, तभी मैंने अलग से स्टोरी से बनाकर आपको ऐसे एक्सप्लेन किया मैंने। देखिएगा क्वेश्चन नंबर आपके बुक में है five, pricing of securitise instrument. It is important that it should be acceptable to both originator and as well as investors. उन दोनों को एक्सेप्ट होना चाहिए कि वो इतने मांग रहा है उतने मांग रहा है, तो ऐसे उनके बीच में डील नहीं हो पाएगी। तो क्या प्राइस हम डिसाइड करें तो दोनों को एक्सेप्ट हो जाए।
देख लेते हैं। While pricing the instruments it is important that should be acceptable to both originator as well as investors. तो इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, पहला है from the originator angle and second है इन्वेस्टर एंगल। तो जो ओरिजिनेटर है उसके हम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, it can be price at a rate at which originator has to incur an outflow, कि उनका क्या आउटफ्लो हो रहा है उसको कंपेयर करेंगे कि अगर हम जो हमारा हम डेट लेते अगर हम आगे डेट लेते उसमें हमारा क्या आउटफ्लो होता और इसमें हमारा आउटफ्लो क्या हो रहा है कि हम इतने टाइम इतना पे कर रहे हैं पे कर रहे हैं, तो उसको दोनों को मैच करेगा, दोनों कंपेयर करेगा, उस रेट पर जो बैंक है वो डिसाइड करेगा कि हमारा आउटफ्लो किस रेट से हो रहा है, तो उससे डिसाइड करेगा कि इसका प्राइस इतना होना चाहिए। और वैसे इन्वेस्टर है जो इन्वेस्टर देखेगा हमें कैश फ्लो कैसे हो रहे हैं कि डिस्काउंटिंग, सॉरी यहाँ से करते हैं, from an investor angles security price can be determined by discounting the best estimate of expected future cash flows of yield to maturity. एक ऐसे रेट से हम डिस्काउंट करेंगे उस कैश फ्लोज को ऑफ कंपेरेबल सिक्योरिटीज, जो ऐसी सिमिलर सिक्योरिटीज है उसका जो डिस्काउंट रेट है उससे हम डिस्काउंट करके जो हमारे कैश फ्लो होने वाले हैं फ्यूचर के अंदर, जो हमारे एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज हैं उसके आज की प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, उस बेस पर चाहेंगे कि भाई जो इन्वेस्टर हम बोलेंगे कि भाई इससे हम फालतू पे नहीं करेंगे, ये मैक्सिमम अमाउंट है इसके लिए हम जो पे करने के लिए हम तैयार होंगे। This yield can also be determined estimated by referring to yield curve available for the marketing securities. Though some adjustment is needed to made on account of spread points because of credit quality of securitized instrument. मैंने आपको बताया कि कुछ वो वो ए वाले हैं उनका 12% था, बट आपका ए है तो आप 14% का एक्सपेक्ट करेंगे, तो आप प्लस टू कर देंगे इसके अंदर, इसमें आप ऐड कर देंगे कुछ, आप इसमें एडजस्टमेंट कर देंगे सर। आया समझ में आपको? क्रिस्टल क्लियर हो गया बिल्कुल बढ़िया है, क्रिस्टल क्लियर हो गया। तो चलिए हम आते हैं हमारे लास्ट पॉइंट पर, टाइप ऑफ सिक्योरिटाइजेशन इंस्ट्रूमेंट या फिर concept of stripped securities, difference between PTS and PTC. Most most important question, तो बच्चा को समझ में नहीं आता <laughs> अब आपको समझ में आएगा, बिल्कुल समझ में आएगा, इतना क्लियर कर दूंगा बिल्कुल। अभी देखते हैं इसको, टाइप ऑफ सिक्योरिटाइज इंस्ट्रूमेंट। तो उसमें पहला आता है पास थ्रू सर्टिफिकेट।
Then second इसमें आता है पे थ्रू सिक्योरिटी, इसको बोलते हैं हम पीटीसी, पे थ्रू सिक्योरिटी, इसको हम बोलते हैं पीटीएस। Then third number पे आता है स्ट्रिप्ड सिक्योरिटी। ठीक है जी, तीनों को समझ लेते हैं। ये तीन तरह के जो हमारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं, तीन तरह में डिवाइड होते हैं। इसको हम देख लेते हैं, ब्लू कलर का पेन लेंगे हम। सर समझिएगा आप, हाँ जी, इसमें क्या होता है पास थ्रू के अंदर, आप इसका नाम से देखिएगा, पास थ्रू सर्टिफिकेट। इसमें जो ओरिजिनेटर होता है, जो एसपीवी क्या बोलता है इन्वेस्टर को, जो पैसा हमको आगे मिलेगा ओब्लिगेटर से, वो ऐसी चीज हम आपको ट्रांसफर कर देंगे। इसमें ये नहीं है कि आपको सेवन परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है या आपको एट परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। जो पैसा हमारे को आगे से मिलेगा ओरिजिनेटर से, हम एज it is उस पैसे को आपको ट्रांसफर कर देंगे, सीधी सी बात है। इसको बोलते हैं पास, बस पास कर देंगे। केक कटेगा सब में बटेगा, जो वहां से केक कटेगा वो सब में बट जाएगा जो आगे इन्वेस्टर्स है। ठीक है जी, इसको मैं आपको बताता हूँ। पास थ्रू हो जाएगा, इसके अंदर जो है उसको हम पास थ्रू कर देंगे। Then second इसमें पॉइंट आता है डायरेक्ट क्लेम। ये शो करता है कि जो इन्वेस्टर्स हैं उनका ये नहीं कि सात परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है, दस परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है, हमको रिपेमेंट हो रही है, उनका डायरेक्ट क्लेम है उनके ऊपर, जो आगे से लोन मिलने वाला है, जो आगे से जो बरोबर पे करेगा वो सब में बढ़ जाएगा। भाई थोड़ा थोड़ा सब में बांट देंगे, कोई इंटरेस्ट की रेट नहीं है, कोई कुछ ऐसा नहीं है, इसको बोलते हैं पास थ्रू। Then third इसमें पॉइंट आता है प्रिंसिपल आल्सो डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोपोर्शनलिटी। जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो रिसीव हो रही है ओब्लिगेटर से, वो भी सब में बराबर में बढ़ जाएगी, ऐसे ऐसे केक कटेगा वो सब में बढ़ जाएगा जो भी इन्वेस्टर है। लगा दीजिए। उसमें तीन मिनट आते हैं, आपको इसका मैं एग्जांपल देता हूँ, रियल लाइफ एग्जांपल देखिएगा। इसके अंदर आप आईसीआईसीआई बैंक के बारे में दिखा दूँ कि मेन है आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक, इसके अंदर जो मेन प्लेयर्स हैं। Carries out the largest securitisation deal. इसमें क्या है, मुंबई में क्या होता है, biggest private sector lender ICICI bank carried out the country largest rated securitisation transaction for 1929 crore backed by new and old car loans. So car loan के बैक्ड बाय उन्होंने ऐसे ट्रांसफर कर दिया। And these securities are the pass through securities, pass through certificate PTC, जो हम पढ़ रहे हैं, pass through certificates backed by the new and used car receivable originated from ICICI Bank have been issued by the Indian Retail ABS Trust under the बैंक सिक्योरिटाइजेशन प्रोग्राम। ये एबीएस ट्रस्ट क्या है सर? यही तो एसपीवी है, ठीक है जी, उसके थ्रू इन्होंने इश्यू करा। चलेगा, इसको हम वापस आते हैं। अब नेक्स्ट आता है पे थ्रू सिक्योरिटीज। ये क्या होता है? इसमें आपको ऐसा नहीं होगा कि जो पैसा हमको मिल रहा है आगे से हम आपको पे कर देंगे, नहीं नहीं। जैसे कि ऊपर वाला हमने देखा कि एक ऐसा जो यहाँ पर ओब्लिगेटर है, यहाँ पर एक ऐसा ओब्लिगेटर है जिसने सारी अमाउंट, भाई मेरा था दस साल से लोन पेंडिंग था, मैंने सारा सारा एक बार में पे कर दिया, लटकाने दे मैं चलो मैं पे कर देता हूँ, क्यों दुखी किया किसी को, तो सारी अमाउंट जो इन्वेस्टर उनको एक बार ही मिल जाएगी, चाहे आगे वो लटकाएगा तो उनको देर से मिलेगी, एक बार में पे कर देगा तो उनको एक बार ही मिल जाएगी। पर इसमें ऐसा नहीं है। इसमें क्या है कि these are the backed by the asset of, backed by asset of SPV. इसका नाम क्या है? पे थ्रू सिक्योरिटी। इसमें क्या बोला कि आगे से लोन मिल रहा है, पेमेंट आ रही नहीं आ रही, हमारी जिम्मेदारी नहीं है। जो इन्वेस्टर्स हैं वो तो कहेंगे हमको सात परसेंट का इंटरेस्ट चाहिए, हमें इसमें आठ परसेंट इंटरेस्ट चाहिए, अगर हमें नहीं मिलेगा तो हम एसपीवी को पकड़ लेंगे, तुम्हारी बिल्डिंग, तुम्हारे जितने यहाँ पे पड़े हैं काउंटर वगैरह, तुम्हारे जितने भी कुर्सियाँ वगैरह पड़े सब कुछ बेच के खा जाएंगे, हमें हमारे पैसे चाहिए, तुम्हारी जिम्मेदारी है एसपीवी, तुमको हमें पे करना है। आगे से आपको लोन मिलता है नहीं मिले, सारे पैसे आपको एक बार ही मिल जाए, वो तुम देखो, हमको बाईस परसेंट से हमको रेट पे इंटरेस्ट चाहिए। इसको बोलते हैं backed by asset of SPV. Second इसमें क्या आता है? डिफरेंट ट्रांचे। मैंने आपको बताया कि डिफरेंट ट्रांचे, जैसे अलग अलग शाखाएं बनाना कि होम लोन्स के अलग हो गए, कार लोन्स के अलग हो गए, डिफॉल्टर के अलग हो गए, इस पर सेवन परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है, इस पर एट परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है, इस पर बारह परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है। ये इसमें तो पॉसिबल है ही नहीं क्योंकि इसमें तो डायरेक्ट क्लेम हो गया उनका आगे, बट इसमें पॉसिबल है कि आपका सात परसेंट, आठ परसेंट, इस पर ट्वेल्व परसेंट बन सकता है। तो अलग अलग शाखाएं बनाना इस केस में पॉसिबल है। Then third इसमें आता है इन्वेस्टमेंट ऑफ सरप्लस अमाउंट। जो एसपीवी है उसको सोचे कि यहाँ पर एक बोरोवर था, ओब्लिगेटर था, उसने सारी अमाउंट पे कर दी एडवांस के अंदर, बट इसको तो सात परसेंट इंटरेस्ट ही पे करना है ना, लगा लीजिए पर मंथ पे कर रहे हैं सेवन परसेंट इंटरेस्ट, और यहाँ पर इनको हंड्रेड करोड़ एक बार में मिल गया। पहले क्या करते हैं कि हम सारा अमाउंट उनको ट्रांसफर कर देते हैं अगर हम ऊपर वाला ऑप्शन होता है, पर इसमें सेवन परसेंट इंटरेस्ट पे करना है, तो जो इनके पास एक्सेस अमाउंट बच गई, जो इनके पास एक्सेस अमाउंट बच गई है, जो एसपीवी है, उसको आगे कहीं और इन्वेस्ट कर देगी, वो कहीं आगे इंटरेस्ट पर पे इन्वेस्ट कर देगी, तो उस पैसे का इनके पास अमाउंट आ जाएगी एक्स्ट्रा, तो इसका ये बेनिफिट भी होता है। Then ये होते हैं पास पे थ्रू सिक्योरिटी, ये होते हैं पास थ्रू सर्टिफिकेट। Then हमारे आता है एक और स्ट्रिप्ड सिक्योरिटी, इसको बोलते हैं पट्टियां, पट्टियां बना लेना।
इसमें बनती है, जैसे कि आपने एक में इन्वेस्ट किया आपने अपने एक सिक्योरिटी के अंदर, तो उसमें आपको तो इंटरेस्ट मिलता है और एक आपको मिलती है प्रिंसिपल अमाउंट वापस। इसके दो भाग कर दिए हमने, इसको बोल दिया हमने इंटरेस्ट ओनली और इसको हमने बोल दिया principal only, IO and PO। तो किसी ने खाली इंटरेस्ट ओनली में इन्वेस्ट किया और किसी ने खाली प्रिंसिपल ओनली में इन्वेस्ट किया कि जब भी प्रिंसिपल अमाउंट आगे से मिलेगी तो प्रिंसिपल अमाउंट इनको ट्रांसफर हो जाएगी जिसने खाली इसमें इन्वेस्ट किया। लगा लीजिए इसका पचास रुपये प्राइस है और इसका एक सौ पचास रुपये प्राइस है। उसमें जिसमें इन्वेस्ट किया इंटरेस्ट ओनली में, जब भी इंटरेस्ट की अमाउंट प्राप्त होगी उनको आगे ऑब्लिगेटर से वो इनको ट्रांसफर हो जाएगी और वो इनको ट्रांसफर हो जाएगी जिन्होंने पीओ में इन्वेस्ट किया। तो इसमें एक पॉइंट और आता है, इसको समझाता हूँ मैं आपको। अगर मार्केट का जो इंटरेस्ट रेट है, तो मार्केट के अंदर केडी है, लगा लीजिए जो कॉस्ट ऑफ डेट है, जो यील्ड टू जो यील्ड रेट है मार्केट की या इंटरेस्ट रेट है मार्केट का, अगर वो बढ़ेगा तो जो हमारा पीओ है उसकी जो वैल्यू आज की वो डाउन जाएगी। सर ऐसा क्यों होगा? आपने पढ़ा होगा बॉन्ड वाले चैप्टर के अंदर, higher the discount rate lower the present value, क्योंकि हमें जो प्राइस मिलने, जो हमें मिलने वाला है प्रिंसिपल अमाउंट, उसकी अमाउंट आज की प्रेजेंट वैल्यू डाउन आ जाएगी। जैसे कि आपको यहाँ लगा लीजिए, आपको यहाँ पे हंड्रेड रुपीज मिलने वाले हैं एक साल बाद, अगर आप इसको टेन से परसेंट डिस्काउंट करते हैं तो उसकी जो अमाउंट आएगी, अगर आप इसको ट्वेल्व परसेंट डिस्काउंट करते हैं जो इसकी अमाउंट आएगी, जो बारह परसेंट अमाउंट आएगी वो लेस आएगी जो टेन परसेंट से आएगी उसके कंपेरिजन में। क्यों? अगर हमारी जो डिस्काउंट रेट बढ़ जाएगी, जो मार्केट इंटरेस्ट रेट है वो बढ़ जाएगी, तो इसकी आज की प्रेजेंट वैल्यू कम हो जाएगी, जिससे इसकी डिमांड है वो डाउन चली जाएगी। दूसरा, अगर जो रेट बढ़ती है मार्केट इंटरेस्ट रेट, इससे क्या होगा, तो हमारा जो पीओ ओनली सिक्योरिटीज है, जो हमारी प्रिंसिपल ओनली सिक्योरिटीज है, उसकी डिमांड कम हो जाएगी, उनकी वैल्यू कम हो जाएगी। इसका अपोजिट क्या होगा कि जो इंटरेस्ट ओनली सिक्योरिटीज है उनकी जो डिमांड है उनकी वैल्यू बढ़ जाएगी अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि जो मोस्टली लोन्स होते हैं, जो ऐसे लोन जो बैंक ट्रांसफर करता है, वो होते हैं फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट वाले loans, floating interest rate loans होते हैं। क्योंकि अगर मार्केट पहले इन पे जो लोन था वो चल रहा सेवन परसेंट पर, मार्केट इंटरेस्ट रेट हो गया नाइन परसेंट। अब जो जो बोरोवर्स हैं वो नाइन परसेंट का रेट पे इंटरेस्ट पे करेंगे। तो जिन्होंने इस पे इन्वेस्ट किया था इंटरेस्ट ओनली के अंदर, उनको अब हाई रिटर्न मिलने वाली है, उनको अब नाइन परसेंट से रिटर्न मिलने वाली है, पहले उनको सेवन परसेंट मिलने वाली थी, तो इनकी जो वैल्यू है बढ़ जाएगी। अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो पीओ है उसका जो अमाउंट है वो डाउन हो जाएगा, उसकी वैल्यू है, जो आईओ है उसकी रेट की वैल्यू बढ़ जाएगी और वाइस वर्सा होगा। अगर वो कम होता है तो पीओ का बढ़ जाएगा और इनका कम हो जाएगा। ठीक है, आपको समझ में आया? ये पॉइंट लाइन लिख के आनी है आपने, आईसीआई के मॉड्यूल में दी गई है, उसको हम पढ़ लेते हैं हमारे बुक से।
हाँ जी, एक होता है पास थ्रू सर्टिफिकेट पीटीसी। खाली सा आपका एग्जाम में डिफरेंस भी आ सकता है, तो आपने ये तीन तीन पॉइंट ऐसे डिफरेंस लिख के आने हैं। ये देखिएगा यहाँ ऊपर क्वेश्चन भी आया हुआ है, थोड़ा बड़ा करते हैं। ये देखिएगा, originator transfer the entire receipt of cash in form of interest principal. जो तो पैसा मिलेगा ओरिजिनेटर को वो एस एस पी को दे देगा और एसपीवी आगे इन्वेस्टर्स को पे कर देगा। Interest and principal repayment from asset sold to SPV who further distribute is to investors. Pass through certificate securities represent direct claim of investors on the assets that has been securitized through SPV. उनका डायरेक्ट क्लेम उनका दिखाता है कि सारा क्लेम उनको जो मिलेगा वो उनका, नहीं मिला तो भी उनका। Since it is a direct route, any repayment of principal is also postponed, sorry, जो उनमें इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी also the securities holders, among the security holders. क्योंकि मैं बताया कि जो केक कटेगा तो सब में बटेगा। अगर जो प्रिंसिपल अमाउंट उनको सब में एक बंदे ने पे कर दी, सारी प्रिंसिपल अमाउंट एक बार में उन्होंने पे कर दी, तो सब में इक्वली वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी सर। Then हमारा इसमें आता है in case of pass through securities these are the backed by the financial asset of SPV. यहाँ एसपीवी पकड़ लेंगे सर हम, जो आपको इंटरेस्ट मिलते हैं आगे से प्रिंसिपल अमाउंट मिलती है वो आपको देखो, हम एसपीवी की जो बिल्डिंग है, जो आपकी जो टेबल्स पड़ी है, इनको बेच के खा जाएंगे, हम हमारी अमाउंट पूरी ले लेंगे सर। तो इस केस में क्या होगा, hence it is restructure different tranche. यहाँ पॉसिबल है कि सेवन परसेंट का कुछ बना दी सिक्योरिटी, कुछ एट परसेंट की बना दी, कुछ ट्वेल्व परसेंट की बना दी, ये ऊपर पॉसिबल नहीं था, वहां उनका डायरेक्ट क्लेम था। यहाँ अलग अलग तरह की जो ट्रांचे हैं वो बना दी गए हैं फ्रॉम वेरिंग मैच्योरिटी, कि सेवन, सेवन ईयर के बाद मैच्योर होगी, ये सिक्स ईयर के बाद मैच्योर होगी, ये टेन ईयर के बाद मैच्योर होगी, ये उस अकॉर्डिंग बना दी गई है, अलग अलग ट्रांचेज, अलग अलग इसकी शाखाएं, अलग अलग इसके division. Further this structure also permits to SPV to reinvest surplus funds for short term. जैसे कि एक पर्सन ने सारा जो प्रिंसिपल है एक बार में रीपे कर दिया, तो हमने तो यहाँ पर सेवन परसेंट से पे करना है, तो अमाउंट फालतू बच गई, उसको कहीं इन्वेस्ट कर देगा जो एसपीवी है, जिस पे वो रिटर्न कमाएगा। तो ये क्लियर होता है आपको यहाँ पर। Then हमारा आता है strip securities. Strip securities are created by the dividing the cash flows associated with underlying securities. जैसे आपका आईओ होता है और आपका पीओ होता है, तो आपका इंटरेस्ट की अलग कर दी और स्ट्रिप्ड और आपकी प्रिंसिपल की अलग कर दी, ठीक है। तो investor of IO securities receive only interest और while the PO securities receive only principal. जो इन्होंने आईओ में इन्वेस्ट किया उनको खाली इंटरेस्ट मिलेगा, जो ऑब्लिगेटर्स उन्होंने इंटरेस्ट पे किया तो इसमें ट्रांसफर हो जाएगा इंटरेस्ट, अगर उन्होंने प्रिंसिपल पे किया तो प्रिंसिपल वालों को प्रिंसिपल ट्रांसफर हो जाएगा। अगर जो मार्केट यील्ड टू मैच्योरिटी है, जो मार्केट इंटरेस्ट रेट है, अगर वो बढ़ता है तो हमारा जो पीओ है उसका प्राइस फॉल हो जाएगा, क्योंकि higher the Discount rate lower the present value, ठीक है जी। और अगर हमारा ये बढ़ता है हमारा मार्केट इंटरेस्ट रेट, तो इसका इंपैक्ट आयु पे क्या पड़ेगा? This securities increases when interest rate goes up, तो इनकी वैल्यू है वो बढ़ जाएगी, क्योंकि पहले सेवन परसेंट इंटरेस्ट पे कर रहा था जो ऑब्लिगेटर था, अब वो टेन परसेंट इंटरेस्ट पे कर रहा है, क्योंकि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो इससे जो आयु की वैल्यू है वो बढ़ जाएगी। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ये आपने एग्जाम में लिख के आनी है सर। तो यहाँ पर हमारा एंड होता है सिक्योरिटाइजेशन का चैप्टर, आपको समझ में आया होगा सर, ठीक है जी। ये मैंने टेक्निक इस बारे में लिखी हुई है, आई साल्ट, ये मैंने बताई नहीं आपको, ये भी आप देख लेना, जो टेक्निक्स मैंने लिखी हुई है उसको आप देख लेना, इसको आपने लर्न कर लेना है। आपके एग्जाम के अंदर फोर मार्क्स का क्वेश्चन इसका डेफिनेटली आएगा, ठीक है सर।